What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to StudY LoveR family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। देखिए यहाँ पर मैं आप लोग कुछ प्रैक्टिकल बातें बताने जा रहा हूँ जो लाइफ में आप लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं, तो आप लोगों के मन को काफी शांति मिलेगी। और ये दोनों के ऊपर इंप्लीमेंट होती है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, तो उसको वैसे मत सोचिएगा कि सर किसके लिए बोल रहे हैं, तो दोनों ही आप लोग इसको लाइफ में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर बोला गया है if it come, यानी कि अगर कुछ लाइफ में आता है if it comes तो let it, तो उसे आने दो। अगर लाइफ से कुछ जाता है if it goes let it, तो उसे जाने दो। यानी कि कहने का मतलब ये, लाइफ में किसी भी चीज को पकड़ के रखने की कोशिश मत करो। जब लाइफ में किसी चीज को आप लोग पकड़ के रखने की कोशिश करोगे तो आप लोगों के माइंड पर स्ट्रेस आने लगेगा। कई सारे मेल आते हैं, अभी कुछ दिनों पहले भी एक दो तीन मेल आ रखे थे। ये खासकर जो लड़के होते हैं उनके मेल रहते हैं मैक्सिमम। सर लड़की है वो उससे प्यार करता है और लड़की जो है वो किसी और के साथ में तो चली जाती है, लड़की की शादी हो जाती है, कोई ऐसी कंडीशन बनती है। तो सबसे देखिए नॉर्मल कंडीशन क्या है, अगर आप लोगों का प्यार सही है, जो भी आप लोग करते हैं, जिस तरीके से आप लोग एक दूसरे के साथ में अट्रैक्ट रहते हैं, तो आप लोगों को अपने ऊपर ज्यादा फोकस देना चाहिए। अगर आप लोग दूसरी साइड पर ज्यादा फोकस दोगे तो आप लोग कभी भी चीजों को नॉर्मल नहीं रख पाओगे। आप लोग अपने करियर पर फोकस करो जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे लड़का लड़की के साथ में हो चाहे लड़की लड़के के साथ में हो। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंस प्रायोरिटी रहती है आज की डेट में वो रहती है कि इस पर्सन के साथ में मैं सेफ हूं, इस पर्सन के साथ में मेरा करियर स्टेबल है, तो ये चीजें सबसे पहले रहती हैं। लड़का भी ये सोचता है कि लड़की अच्छी होनी चाहिए, परिवार को अच्छे से रख सके, वो सारी चीजें। तो लड़के के अपने क्राइटेरिया रहते हैं, लड़की के अपने क्राइटेरिया रहते हैं। तो उसको लेकर अगर वो लड़की आपके पास से जा रही है, फिर लड़का आपके पास से जा रहा है और आप लोग उसको लेकर टेंशन में हो जा रहे हैं कि अब लाइफ का क्या करना है, तो देखिए वहां से आप लोगों के माइंड में स्ट्रेस आना स्टार्ट हो जाता है। तो जो आप लोगों की नॉर्मल लाइफ चल रही होती है वो भी आप लोगों की फिर नहीं चल पाती है। तो इस तरीके से जब भी लाइफ में ऐसा हो तो ये सोचिए कि लाइफ में कुछ इससे ज्यादा बेटर मिलने वाला है। सबसे शानदार तरीका ये होता है। अगर लाइफ में से कुछ चीज ऐसी जाती है ना तो उसको जाने दो। और मैं इस बात की आप लोगों को गारंटी तो नहीं, पर हाँ मैं कम से कम नाइंटी परसेंट से ऊपर आप लोगों को बोल सकता हूं कि अगर लाइफ में कुछ ऐसा हो रहा है तो उसमें कुछ ना कुछ आप लोगों को at the end of the day कुछ अच्छा देखने को मिलेगा। आप लोग प्रोडक्टिव हो जाएंगे और ज्यादा अपने गोल, अपने गोल पर फोकस कर पाएंगे और, और भी कई सारी चीजें आप लोगों को लाइफ में चेंज होती हुई नजर आएगी। तो ये सारी चीजें आप लोग अगर लाइफ को मैं इजी लेकर चलेंगे तो लाइफ आप लोगों की ज्यादा स्टेबल हो पाएगी। मैक्सिमम लोगों की ये प्रॉब्लम रहती है, बहुत सारे मेल ऐसे आते हैं जो ये वाली प्रॉब्लम चलती है, तो किसी को पकड़ कर नहीं रख सकते आप लोग किसी भी पर्सन को। तो इसीलिए कोशिश करो कि ट्रस्ट के साथ में एक दूसरे के साथ में रहो जब तक भी हो। उसके बाद में अगर फिर भी चीजें नॉर्मल नहीं हो रही है तो फिर जाने दो, उसको पकड़ के मत रखो एक दूसरे को। ये लाइफ में सबसे शानदार तरीका है अपनी लाइफ को भी आसान रखने का और सामने वाले के साथ भी अपना रिलेशन अच्छे से मेंटेन रखने का। अब आप लोगों के सामने है यहाँ पर मैप बेस्ड क्वेश्चन। आज कोई मैप बेस्ड क्वेश्चन मैं आप लोगों को नहीं दे रहा हूं, इसका रीजन ये है क्योंकि जो भी हम लोगों ने अब तक मैप बेस्ड क्वेश्चन डिस्कस किए हैं तो वो सारे मैप बेस्ड क्वेश्चन मैं चाहता हूं कि आज का दिन आप लोग रखे उसको रिवीजन करने का, जो भी हम लोगों ने अब तक डिस्कस किया है। हम लोग यहाँ पर डिस्कस करे थे जो रेगिस्तान है सारे ऑल ओवर वर्ल्ड में जो भी बड़े बड़े रेगिस्तान है वो सारे मैंने डिस्कस किए, लगभग पच्चीस के करीब रेगिस्तान मैंने डिस्कस किए। तो मैं चाहता हूं कि वो पच्चीस के पच्चीस एक बार आप लोग पढ़ें और कोशिश करें कि एक बार उनको लिखें, ताकि एग्जाम में अगर आए मैच करने के लिए तो आप लोग मैच उनको कर सकें।
एग्जैक्ट अलग अलग क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछे जा सकते हैं और एक साथ में कंबाइन कर कर कई सारे रेगिस्तान भी आप लोगों से आ सकते हैं कि मैच करिए कौन सी कंट्री में आता है। तो इसलिए रिवीजन कर लीजिए एक बार, आप लोगों के माइंड में लंबे समय तक आप लोग उसको याद रख पाएंगे। पहला इंपॉर्टेंट तो ये है। दूसरा, मैंने आप लोगों से सजेशन मांगा था, कई सारे बच्चों के द्वारा सजेशन दिए गए हैं। कोई कह रहा है कि सर फिर से कंट्री और कैपिटल्स और उसके बारे में डिटेल स्टार्ट कर दो। कई सारे कह रहे हैं कि सर जो स्टेट होते हैं उनको इसका स्टार्ट कर दो। आज फिर सजेशन दीजिए, कल और आज की वीडियो के नीचे जो भी अच्छा सजेशन लगेगा उसके बेस पर नेक्स्ट मैक्स मैक्स जो नेक्स्ट मैप बेस्ड प्रैक्टिस होगी वो हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। बाकी revision is the key of success मैं आप लोगों को हमेशा बोलता हूं, रिवीजन आप लोग करते रहिए, फाइनल डेस्टिनेशन तक यही आप लोगों को पहुंचाने वाला है। थोड़ा सा नजर डाल लेते हैं कोविड नाइन्टीन के केसेस के ऊपर। कोरोना वायरस के जो केस हैं ऑल ओवर वर्ल्ड में 9.6 मिलियन हो चुके हैं आज के डेट में। अगर आप लोग ऑल ओवर वर्ल्ड में डेथ की बात करें तो four lakh eighty nine thousand के करीब लोगों की जान जा चुकी है और ये यहां पर ये टोटल मिलाकर 5.2 मिलियन, यानी कि एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि बावन लाख लोग ऐसे हैं जो यहां से रिकवर कर चुके हैं। तो ये एक पॉजिटिव साइड आप लोग इसकी बोल सकते हैं। सबसे टॉप पर USA है यहां पर टोटल चौबीस लाख केस के साथ में, हालांकि पच्चीस ही हो जाएंगे, जरा सी कसर बची हुई है। फिर यहां पर ब्राजील है दूसरे नंबर पर, ये डेथ के मामले में भी और केस के नाम पर भी। तीसरे पर सबसे जो है यहां पर रसिया है, चौथे नंबर पर है इंडिया। देखिए हमारी कंट्री में कल जो है वो सारे रिकॉर्ड ध्वस्त कर दिए। कल जो केस आए हैं यह अट्ठारह हजार केस, टोटल अट्ठारह हजार केस कल हमारी कंट्री में आए हैं, तो बहुत बड़ा नंबर आप लोग बोल सकते हैं। अगर आप लोग यहां पर देखें तो सबसे ज्यादा केस कल आए यहां पर, ये आए ब्राजील के अंदर में, दूसरे नंबर पर USA और तीसरे नंबर पर हमारी कंट्री में सबसे ज्यादा केस देखने को मिले अट्ठारह हजार एक सौ पिचासी केस। तो टोटल हमारी कंट्री में जो अब केस हो गए हैं ये हो गए चार लाख इक्यानवे हजार और इसी के साथ में जो डेथ हो गई है वो हो गई है पंद्रह हजार तीन सौ आठ के करीब। टॉप पर महाराष्ट्र चल रहा है लगभग डेढ़ लाख केसेस के साथ में, दिल्ली सेकंड नंबर पर है ये सेवेंटी थ्री थाउजेंड केस के साथ में, और इसी के साथ में तमिलनाडु तीसरे नंबर पर है। तीनों में अगर आप लोग देखेंगे महाराष्ट्र में कल ये चार हजार आठ सौ केस आए, दिल्ली में यहां पर लगभग साढ़े तीन हजार के करीब केस आए और तमिलनाडु भी साढ़े तीन हजार के करीब केस आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं। डेथ के मामले में सबसे ज्यादा महाराष्ट्र और दूसरे नंबर पर दिल्ली है। एक टाइम ऐसा था जब लोगों के मन में डर था तो केस कम थे, अब लोगों के मन से डर कहीं ना कहीं निकलता जा रहा है तो केस बढ़ रहे हैं, क्योंकि लोग जो हैं बहुत ज्यादा लापरवाह हो रहे हैं चीजों को लेकर। अब वो सोच रहे हैं कि कोरोना ही तो है, क्या हो गया, तो कोरोना भी एक ऐसी चीजें हो चुकी है कि अब लगता है कि कुछ था ही नहीं। तो इसलिए इसके बारे में थोड़ा सा प्रोटेक्ट रखिए, अपने आप को ध्यान रखिए, चीजों को फोकस कर कर चलिए। ये सारी चीजें आप लोगों की लाइफ से रिलेटेड है तो थोड़ा सा आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा। आइए अब आर्टिकल्स के ऊपर नजर डालते हैं, काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। इसी के साथ में जिसको पीडीएफ चाहिए या फिर आप लोगों को लेक्चर का नोटिफिकेशन नहीं आता है तो आप लोग देखिए एक काम कर लीजिए, आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। आप लोग कई बार क्या करते हैं, जैसे मैं स्टैटिक्स देख रहा था यूट्यूब के, तो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो बोलते हैं नोटिफिकेशन नहीं आ रखा है और लगभग थर्टी परसेंट जो डेली लेक्चर देखते हैं उन्होंने चैनल सब्सक्राइब ही नहीं कर रखा है, यानी कि डेली लेक्चर देखते हैं, रिकमेंडेशन में आ जाता है और उसके बाद में बस। कई बार ऐसा होता है कि रिकमेंडेशन में नहीं आएगा तो उस टाइम पर आप लोगों का लेक्चर छूटेगा। तो कोशिश ये कीजिए तो टेलीग्राम आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर तुरंत आप लोगों को लिंक मिल जाता है, या फिर सब्सक्राइब करने के बाद में जो बेल आइकन होता है आप लोग उस पर क्लिक कर दीजिए तो सारे नोटिफिकेशन आप लोग को आएंगे। तो जिनको लगता है कि नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, सारा एक जगह इकट्ठा आप लोगों को मिल जाता है, कोई भी लेक्चर आप लोगों को नहीं बचेगा, सारी पीडीएफ इकट्ठी आप लोगों को यहां पर मिल जाएगी।
टेलीग्राम बिल्कुल ऐसे ही ज्वाइन करना होता है जैसे व्हाट्सएप, ठीक है। तो वीडियो के नीचे लिंक मिल जाएगा आप लोगों को, एक लाख से ज्यादा, एक लाख दस हजार से ज्यादा मेंबर वहां पर जुड़े हुए हैं, तो आप भी उसका पार्ट बन सकते हैं, ठीक है। और फ्री ऑफ कॉस्ट है। फिर बोलो कि सर पैसे लग रहे हैं क्या? <laughs> ये क्वेश्चन जब भी मैं बोलता हूँ टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, क्वेश्चन रहता है सर पैसे लग रहे हैं क्या? अब तक किस चीज के पैसे लगे ये बताइए आप लोग जो इस चीज के पैसे लगेंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एक एक कर कर यहाँ पर नजर डालेंगे डिटेल में, और क्वेश्चन भी आप लोगों का निकल कर आएगा जो कि आप लोगों को अटेम्प्ट करना है, काफी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा डिटेल में यहाँ पर चीजों को डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले जो यहाँ पर ये आर्टिकल है, अभी तमिलनाडु के अंदर एक कस्टडी में डेथ देखने को मिली। तो यहाँ पर जो पुलिस की तानाशाही होती है उसके बारे में बात की जा रही है। अगर कोई पर्टिकुलर पर्सन किसी की डेथ कर देता है, किसी को जान ले लेता है, तो उसको बोलते हैं कि हाँ भैया इसके ऊपर एफआईआर करो, ये करो, वो करो। पर लेकिन अगर कोई पुलिस वाला ही ये हरकतें करता है तो फिर उसके बारे में क्या, तो उसी के बारे में बात की जा रही है। कुछ पीनल कोड बताए गए हैं कि अगर पुलिस वाला ऐसी हरकतें करता है तो उसके खिलाफ क्या एक्शन लिया जा सकता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए, खासकर अगर आप लोग पुलिस सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो जैसे आप लोग इंटरव्यू में बैठे होते हैं तो ऐसे सेक्शन आप लोगों से कई बार पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा सा नजर डालेंगे। ये फिर से आर्टिकल यहां पर दोनों है, एक इंडिया और पाकिस्तान के साथ में रिलेशन के बारे में बात करें और एक इंडिया चाइना के बारे में। अभी हम लोग कई सारे आर्टिकल ऐसे डिस्कस कर चुके हैं। अभी आप लोगों को पता है कि पाकिस्तान से हमारी कंट्री के हाई कमिश्नर और हमारी कंट्री से पाकिस्तान के जो हाई कमिश्नर थे उनकी संख्या सौ सौ हुआ करती थी स्टाफ की, उसको घटाकर पचास कर दी गई है। तो पहला तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। फिलहाल आज की डेट में सबसे लो लेवल पर रिलेशन चल रहे हैं इंडिया और पाकिस्तान के। तो यहां पर इस आर्टिकल में यह बताया गया कि ये जो लो लेवल चल रहे हैं, ऐसा नहीं है कि एक बार तुरंत यहां पर लो लेवल ऐसे ही आ गया। तो टोटल आप लोगों को पहले चीजें जो है पहले से यहां पर कुछ चीजें चल रही हैं जो कि यहां पर इस तरीके की सिचुएशन देखने को मिलती है। सबसे पहले तो अगर आप लोग बात करें इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो वॉर हुई उसकी वजह से दोनों कंट्री के बीच में काफी बड़ा डिस्ट्रेस देखने को मिलता है, यानी कि एक ट्रस्ट नहीं है दोनों के बीच में, और जहां ट्रस्ट नहीं होगा फिर वहां पर ऐसी हरकतें आप लोगों को नजर आएगी। मान लीजिए पाकिस्तान कुछ भी एक्टिविटी कर रहा है तो हम लोगों को लगता है कि पाकिस्तान कुछ हरकतें करने जा रहा है, इंडिया कर रहा है तो उनको लगता है कि इंडिया कुछ हरकतें करने जा रहा है। तो इसकी वजह से कई बार यहां पर एक तरीके से लड़ाई भी हो जाती है। तो काफी बड़ी प्रॉब्लम आप लोग वो बोल सकते हैं। पाकिस्तान हमेशा अपनी पॉलिटिक्स में इंडिया को फोकस करके चलता है क्योंकि इनके पास में कोई और मुद्दा नहीं रहता है। मैक्सिमम टाइम आप लोगों को देखने को मिलेगा इलेक्शन का टाइम जब आता है या फिर नॉर्मल टाइम पे भी जब लगता है उनकी इंपॉर्टेंस खत्म हो रही है तो वो तुरंत इंडिया का मुद्दा पकड़ लेते हैं। वो एक अच्छा तरीका होता है इनको एकजुट रखने का। तो ये यहां पर आप लोग इसको समझ सकते हैं। इसी के साथ में कई सारे और एक्सपीरियंस अगर आप लोग यहां पर अभी देखो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, जब से सबसे पहले जो बात की जाती है पुलवामा अटैक के बारे में, पहले पुलवामा अटैक हुआ, फिर बालाकोट स्ट्राइक हुई, उसके बाद में हमारी कंट्री में अगस्त फाइव को आर्टिकल थ्री सेवेंटी को डाइल्यूट किया गया, तो उसके चलते पाकिस्तान ने काफी सारी हरकतें की। इवन वहां पर उनके वहां पर अंदर जाकर हम लोगों ने जो स्ट्राइक की उससे उनको दिक्कत नहीं हुई, जो आर्टिकल 370 में हम लोगों ने डाइल्यूशन किया उससे सबसे बड़ी इनको दिक्कत हुई। और आज तक के सबसे लो रिलेशन आप लोग बोल सकते हैं इंडिया और पाकिस्तान के। 2015 से दोनों कंट्री के बीच में कोई ज्यादा बात नहीं हो रही है। तो बहुत सारी ऐसी सिचुएशन यहां पर बताई गई है जो मैं ऑलरेडी कई सारी बार आप लोगों से डिस्कस कर चुका हूं। तो इंडिया और पाकिस्तान के जो रिलेशन है वो ऑल टाइम लो पर चल रहे हैं।
कोविड 19 के चलते भी आप लोगों को पता है सार्क की मीटिंग हुई थी, उसमें बात की जा रही थी दोनों मिलकर काम करेंगे। जो टिड्डी का अटैक था, यानी कि जो अभी इंडिया और पाकिस्तान के ऊपर जो टिड्डी का अटैक देखने को मिला, फसल जो बर्बाद हो रही थी, उसमें दोनों के द्वारा बोला गया मिलकर काम करेंगे, पर एग्जैक्ट रिजल्ट नहीं आया जैसा जैसा मिलकर काम करने का रिजल्ट होता है। वो नहीं कहते कि टीम में काम करेंगे, पर लेकिन टीम का काम तो तब दिखता है जब रिजल्ट आता है। एट द एंड ऑफ, जब आप लोग at the end of the point जब आप लोग देखोगे at the end of the day तो रिजल्ट आप लोगों को शून्य नजर आएगा जब भी इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन के बारे में आप लोग बात करते हैं तो। तो ये कहीं ना कहीं दोनों कंट्री की जो लोकल पॉलिटिक्स है उसका ये आप लोगों को ये यहां पर कंडीशन देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये सारी बातें यहां पर जो बेसिकली बताई गई है। सबसे अच्छे रिलेशन जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में बोले जाते हैं वो बोले जाते हैं अटल बिहारी वाजपेयी और नवाज शरीफ जी के टाइम पर। वो एक ऐसा टाइम ड्यूरेशन था, ये माना जाता है कि उससे हम लोग को प्रेरणा लेकर आगे बढ़ना चाहिए, वहां से हम लोग एक अच्छा रिजल्ट निकाल सकते हैं। जिस टाइम पर बुरे रिलेशन थे तो उस टाइम पर भी उन्होंने सिचुएशन को नॉर्मलाइज किया। याद होगा आप लोगों को पार्लियामेंट अटैक, जब 2001 में पार्लियामेंट के ऊपर अटैक करने की कोशिश की गई तो एक पराक्रम ऑपरेशन चलाया गया दोनों कंट्री के द्वारा, बहुत लार्ज स्केल पर दोनों कंट्री के बॉर्डर पर। आज की डेट में अगर आप लोग बोले तो सबसे हैवीस्ट जो बॉर्डर जो आप लोग फोर्स बोल सकते हैं उस टाइम पर बॉर्डर पर थी दोनों कंट्री के आमने सामने। तो उसके बाद भी दोनों के बाद में बीच में बात की गई, अटल बिहारी वाजपेयी जी 2004 में गए जो सार्क की मीटिंग अटेंड करने के लिए। तो बहुत सारी ऐसी चीजें थी जो नॉर्मलाइज की जा चुकी है। तो बात वही बोली जाती है घुमा फिरा के कि देखिए कितना भी आप लोग लड़ लो, कितना भी सर मार लो, कितना भी कुछ भी कर लो, at the end of the day आप लोगों को बैठकर बातें करनी होती हैं एक दूसरे के सामने, और तभी आप लोग उसका रिजल्ट सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होता है, बैठ के बातें करो, चीजों को डिस्कस करो, अगर उससे ही सॉल्यूशन निकलेगा तो फिर पहले ही क्यों नहीं सॉल्यूशन निकाल लेता है? क्यों world war first, world war second एक कंट्री दूसरी कंट्री के साथ में लड़ाई कर रही है, बाद में फिर वही काम आप लोग करना है, बहुत सारे लोगों की जान जाती है, बहुत सारे इकोनॉमिक लॉस होता है। तो वो एक अच्छा तरीका है। अब यहाँ पर डिप्लोमेटिक टाई कंप्लीटली डाउन हो चुकी है, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में कोई चैनल नहीं है बात करने का प्रॉपर वे में। तो ये सिचुएशन अभी यहाँ पर है आप लोगों के सामने, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर यह भी कई बार आर्टिकल डिस्कस कर चुका हूं, बात की जा रही है एलएसी के बारे में, line of actual control. Line of actual control पे इतना एग्रेशन क्यों देखने को मिल रहा है? तो देखिए हम लोगों ने कई सारी बातें इसके बारे में डिस्कस की थी। कुछ तो हम लोगों ने डिस्कस किया था कि आज के डेट में अगर चाइना के बारे में आप लोग बात करते हैं तो चाइना कोविड नाइंटीन के चलते जो उसके ऊपर आरोप लगाया जा रहा है उससे बचने की कोशिश कर रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट तो यहां पर यह है आज की डेट में। दूसरा, चाइना जहां जहां पर भी उसको लगता है एग्रेशन दिखा सकता है, जैसे साउथ चाइना सी में ले लीजिए, एलएसी के ऊपर लीजिए, वहां वहां एग्रेशन वो दिखा रहा है, उन कंट्री को सप्रेस करने की कोशिश कर रहा है, अपने आप को ग्लोबल लीडर दिखाने की कोशिश कर रहा है। और इसी के साथ में सबसे बड़ी जो कंडीशन यहां पर बनती है, इंडिया को एक तरीके से टैकल करने की कोशिश की जाती है चाइना के द्वारा, कई बार पाकिस्तान के थ्रू भी। तो पाकिस्तान और चाइना लंगोटिया यार बनकर रहते हैं, तो वो सिचुएशन आप लोग यहां पर देखते हैं। इसी के साथ में अभी नेपाल वाला मुद्दा भी आप लोगों को देखने को मिल रहा है। नेपाल की जो टेरिटरी वाला मुद्दा निकल कर आ रहा है उसमें भी यहां पर चाइना का कहीं ना कहीं आप लोगों को बैक एंड सपोर्ट देखने को मिलेगा, जो कि हमारी कंट्री के साथ में नेपाल के सबसे लो रिलेशन अभी टाइम पर आप लोगों को देखने को मिले। तो ये सारी सिचुएशन जो यहां पर क्रिएट हो रही है, ये सारी सिचुएशन है एलएसी के इर्द गिर्द जो मैक्सिमम आप लोगों को देखने को मिलती है। हालांकि मैकमोहन के इर्द गिर्द भी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। एलएसी तो आप लोगों को जम्मू एंड कश्मीर वाले एरिया में, जो कि आज के में लद्दाख वाला एरिया आप लोग बोलते हैं, यहां पर आप लोग एक बार मैप में देखिए, एलएसी वाली सिचुएशन आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी, जो हमारा लद्दाख वाला एरिया है, और मैकमोहन लाइन वाली सिचुएशन आप लोगों को अरुणाचल प्रदेश वाली देखने को मिलेगी, जो पर्टिकुलर ये वाला एरिया है। ये इंडिया और चाइना के बीच में सबसे बड़े डिस्प्यूटेड एरिया है, यानी कि लड़ाई वाले जोन है। वैसे सबसे बड़ा जो लड़ाई वाला जोन है वो है लद्दाख वाला एरिया। दूसरे नंबर पर आप लोगों को सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया देखने को मिलेगा, और तीसरे नंबर पर आप लोगों को हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड वाला एरिया, ये इस पर्टिकुलर जो इंडिया और चाइना के बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट है नजर आएगा। तो ये तीन पॉइंट ऐसे हैं, मतलब तीन एरिया ऐसे हैं जहां इंडिया और चाइना की जो लाइन है, बाउंड्री है, वो एक दूसरे को यहां पर बेसिकली डिफाइन करते हैं। तो एक दूसरे को यहां पर ये बोलते हैं कि मतलब कि वो इससे सेटिस्फाई नहीं है। चाइना बोलता है कि हमारा एरिया यहां तक है, इंडिया बोलता है कि हमारा एरिया यहां पर है। तो दोनों के एरिया जब ओवरलैप हो जाते हैं तो फिर लड़ाई हो जाती है। तो अभी ये कंडीशन देखने को मिली गालवान वैली के अंदर में। गालवान वैली जो है यहां पर ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो कि बॉर्डर है उस पर देखने को मिलती है इंडियन साइड में, कुछ पोर्शन आप लोगों को देखने को मिलेगा, कुछ चाइना साइड में। तो चाइना क्या बोलता है कि पूरा गालवान वैली वाला रीजन ये हमारा रीजन है। तो इंडिया बोलता है कि स्टार्टिंग से ही हम लोग यहां पर रह रहे हैं तो ये हमारा रीजन है। तो उसको लेकर दोनों कंट्री के बीच में अभी रिसेंटली झड़प होती हुई नजर आई। तो घुमा फिरा के बात क्या आती है, घुमा फिरा के बात क्या आती है कि चाइना को बार बार इंडिया ने बोला कि भैया बॉर्डर डिफाइन कर लो, पर लेकिन वो बॉर्डर डिफाइन नहीं करते हैं, क्योंकि अगर बॉर्डर डिफाइन हो गया तो लड़ाई किसके ऊपर करेंगे। तो सबसे खतरनाक सिचुएशन यहां पर यही बनती है कि वो हमेशा से इस चीज को इग्नोर करते हैं, ताकि आने वाले टाइम पर जब भी, भी उनको सप्रेस करना हो, प्रेशर बनाना हो कंट्री के ऊपर, वो प्रेशर बना सके बॉर्डर के मुद्दे को लेकर। और चाइना हमेशा ये बोलता है कि ट्रेड पर हम लोग कंटिन्यू रहेंगे, बॉर्डर पर बात करते रहेंगे। क्यों? क्योंकि ट्रेड में इंडिया को नुकसान होता है, चाइना को फायदा होता है, तो इसलिए बोलता है कि ट्रेड करते रहते हैं, बाकी हम लोग बात करते रहेंगे साइड बाय साइड। तो ऐसी हरकतें भी यहां पर नजर आती है। इसी के साथ में अगर आज की डेट में आप लोग आगे बढ़ते हैं, USA में इलेक्शन चल रहा है तो चाइना को ऐसा लगता है कि कोई इंटरफेयर करने वाला भी नहीं है, अपनी दादागिरी दिखा लो। तो चाइना के साथ में जब इंडिया का कंपेयर होता है तो चाइना चिढ़ जाता है। जो चाइना बोलता है कि मेरा इंडिया के साथ में कंपेयर मत करो, मैं एक ग्लोबल पावर हूं, वर्ल्ड लीडर हूं, मेरा कंपेयर करो तो USA के साथ में करो। इसीलिए जब भी यहां पर इंडो पैसिफिक रीजन जो है, जिसको एशिया पैसिफिक रीजन बोला जाता है नॉर्मली, उसको अगर इंडो पैसिफिक रीजन आप लोग बोल देते हैं तो चाइना चिढ़ जाता है, क्योंकि इंडिया का नाम उसमें आता है, बोलता है ये इंडो पैसिफिक रीजन नहीं है, एशिया पैसिफिक रीजन है। और डोनाल्ड ट्रंप साहब क्या करते हैं, वो चाइना जो कोविड नाइनटीन को चाइनीज वायरस और एशिया पैसिफिक को इंडो पैसिफिक, तो वो हमेशा इसको इंटरटेन करते हैं चीजों को। तो ये कंडीशन देखने को मिलती है। अब एक और मुद्दे में आप लोगों को यहां पर बता दूं जो कि चाइना और इंडिया के रिलेशन के बारे में कुछ लिखने के लिए आता है, तो आप लोग उनको यूज कर सकते हैं। वो क्या है इंपॉर्टेंट फैक्ट, देखिए जिस तरीके से चाइना हमारे इंटरनल मैटर में यहां पर इंटरफेयर करता है, तो हम भी चाइना के जो इंटरनल मैटर है, जैसे कि ताइवान वाला इशू हो गया, हांगकांग वाला इशू हो गया, उनमें हम लोग यहां पर इसको ग्लोबल लेवल पर सपोर्ट कर सकते हैं। पहला सबसे मुद्दा। दूसरा, चाइना जो बोलता है पाकिस्तान का लंगोटिया यार है, जिंगजियांग प्रोविंस है चाइना के अंदर में, तो वो जो जिंगजियांग प्रोविंस है वहां पर मैक्सिमम मुस्लिम कम्युनिटी है, और चाइना क्या करता है, उनको सप्रेस करने की कोशिश करता है। तो इसके चलते उस मुद्दे को भी हम लोग उठा सकते हैं कि ह्यूमन राइट का हनन चाइना के अंदर हो रहा है, तो ये भी काफी बड़ा मुद्दा आप लोगों को देखने को मिलेगा।
दूसरा, अपनी कंट्री में हम लोग सेल्फ सफिशिएंट रहे, चाइना के ऊपर हमारी डिपेंडेंसी कम हो जाएगी, अपनी कंट्री में मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी बढ़ाई, जैसे हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर जी के द्वारा बोला गया है कि आत्मनिर्भर बनो, तो आत्मनिर्भर के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करो, अपनी ही कंट्री में इन्वेस्टमेंट करो सारी चीजें, ताकि दूसरी कंट्री के ऊपर डिपेंडेंसी कम देखने को मिले, तो वो भी एक अच्छा सोल्यूशन यहां पर देखने को मिलेगा। 1959 में सबसे खतरनाक सिचुएशन जब बनी, जब दलाई लामा साहब हमारी कंट्री में आए, तो चाइना को एक मौका मिल गया हमारी कंट्री के ऊपर अटैक करने के लिए कि हाँ अब तो मुद्दा भी है कि ये हमारे यहां से जो लोग हैं उनको शरण दे रहे हैं, हमारी कंट्री के खिलाफ साजिश कर रहे हैं, तो वो मुद्दा वहां पर सामने निकल कर आया। तो बहुत सारे ऐसे पॉइंट हैं, बहुत सारी चीजें, जैसे इनफॉर्मल समिट के बारे में आप लोगों को बताऊं। पहली इनफॉर्मल समिट वुहान में हुई थी, जिसको वुहान समिट के नाम से जानते हैं, ये वही वुहान है जहां से कोरोना वायरस निकल के आया। दूसरी इनफॉर्मल समिट हुई हमारी कंट्री में, इंडिया, जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर और चाइनीज प्रेसिडेंट के अंदर के साथ में, तो ये तमिलनाडु के अंदर में हुई। तमिलनाडु के अंदर किस एरिया में हुई, तो इसका नाम आप लोगों को बताना है। ये काफी इंपॉर्टेंट नाम है, काफी ज्यादा news में भी था, और ये एक तरीके से काफी जो रिलीज एक तरीके से मतलब म्यूनामेंट के पॉइंट ऑफ से भी काफी इंपॉर्टेंट एरिया है, ठीक है, उसको और अच्छे से डेवलप किया गया उस टाइम पर, तो इसका नाम आप लोग बताइए क्या है, रिविजन भी आप लोगों का हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारे मुद्दे हैं इंडिया और चाइना के बीच में आज के डेट में। आर्टिकल में इतना कुछ नहीं था, मैंने आप लोगों को एक होलिस्टिक बता दी सारी चीजें जो बार बार मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, ठीक है। आइए अब यहां से आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट यहां पर नजर डालते हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है यहां पर ये बात कर रहे हैं विंबलडन के बारे में, आप सॉरी विंबलडन के नहीं, ग्रैंड स्लैम के बारे में। ग्रैंड स्लैम क्या होते हैं आप लोगों को पता है कि चार में जो साल में चार जो बेसिकली टेनिस की टूर्नामेंट होती है जिनको आप लोग ग्रैंड स्लैम के नाम से जानते हैं। तो ये basically Australia Open, French Open, Wimbledon और यूएस ओपन। तो सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया ओपन होता है, दूसरा फ्रेंच ओपन, विंबलडन और यहां पर फिर होता है यूएस ओपन। तो ये इनका ड्यूरेशन रहता है, याद रखिएगा, ये इस तरीके से होता है, सबसे पहले फ्रेंच वो ऑस्ट्रेलिया और सबसे बाद में होता है यूएस ओपन। अभी रिसेंटली क्या किया जा रहा है, कई सारे गेम ऐसे हैं जो पोस्टपोन कर देंगे, इवन ओलंपिक जैसे जो गेम है उसको पोस्टपोन कर देंगे। तो इसी तरीके से बोला जा रहा है कि इनके भी कई सारे जो ड्यूरेशन है वो रिसेंटली अभी चेंज किए जा रहे हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है, ये सारे वो स्पोर्ट इवेंट होते थे जहां पर जनता ग्राउंड में बैठकर चेयर करती थी और लाइफ को एंजॉय करते थे अच्छे से। पर लेकिन आज की डेट में वो सब चीजें पॉसिबल नहीं है, क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग की बात की जाती है और भी कई सारे मुद्दे आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये है ये मुद्दे। बाकी ये आर्टिकल काफी डिटेल में डिस्कस करने वाला हूं, क्या हम लोग आज के डेट में जो स्कूल एजुकेशन है उसको रिप्लाई रिप्लेस कर सकते हैं ऑनलाइन एजुकेशन से। इसके ऊपर मुझे लगता है कि हो सकता है कि एग्जाम में आप लोगों से एस्से भी पूछ लिया जाए, निबंध आप लोगों के लिए आ सकता है, तो प्रोज और कॉन्स दोनों आप लोगों को यहां पर बता के चलूंगा, और क्वेश्चन भी एग्जाम में बन सकता है आंसर राइटिंग के लिए कि आप लोग क्या सोचते हैं इसके बारे में, क्या इसको सपोर्ट करना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। तो बहुत सारे मुद्दे हैं यहां पर जो कि मैं कंप्लीटली कवर करने वाला हूं। नेक्स्ट ये भी काफी इंपॉर्टेंट मुद्दा है यहां पर जो बात की जा रही है, ये बात की जा रही है यहाँ पर आज के डेट में अगर आप लोग चीजों को देखोगे कि जिस तरीके से जो ड्रग्स यूज की जाती हैं, दवाइयां यूज की जाती हैं, आज की डेट में उसका यूज बढ़ गया है। और पहले 2008 में जब जब रिसेशन आया था उस टाइम पर ये यूज बढ़ गया था। देखिए होता क्या है, जब आदमी डिप्रेशन में होता है, टेंशन में होता है, लाइफ में कुछ अच्छा नहीं चल रहा होता है, जॉब नहीं है, कोई और बुरी कंडीशन देखने को मिल रही है, जब सुसाइडल जैसी टेंडेंसी इंसान के अंदर में आती है तो उस टाइम पर ड्रग्स का यूज बढ़ जाता है। वही सिचुएशन यहाँ पर अभी देखने को मिल रही है, तो इसके ऊपर भी हम लोग नजर डालेंगे अच्छे से। आज का कार्टून काफी इंटरेस्टिंग है और आज फ्राइडे फ्राइडे को यहाँ पर ये ये यहाँ पर बेसिकली जो जर्नलिस्ट हैं वो अपनी एक्सपीरियंस शेयर करते हैं अगर किसी news को कवर करते हैं उसके बारे में, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं होता है। ये काफी इंटरेस्टिंग है, यहाँ पर रामदेव साहब के द्वारा दवाई बना ली गई है कोविड नाइन्टीन की, पर परमिशन के लिए यहाँ पर बेसिकली इनको परमिशन नहीं मिल रही है, तो उसके बारे में यहाँ पर बात चल रही है। तो परमिशन, व्हाट परमिशन, तो ये यहाँ पर अभी यहाँ पर निशाना लगाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये है बेसिकली यहाँ पर कोविड नाइनटीन यानी कि कोरोना वायरस, और ये है यहाँ पर सामने परमिशन देने वाले लोग। तो देखते हैं क्या सिचुएशन यहाँ पर बनती है। तो रामदेव साहब का निशाना कहाँ लगता है वो आप लोगों को देखने को मिल जाएगा जब यहाँ पर परमिशन होगी तब आप लोगों के सामने, ठीक है। आइए अब आगे बढ़ता हूं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। सबसे पहले यहाँ पर सबसे जो सबसे पहले यहाँ पर नेक्स्ट आर्टिकल ये आप लोगों के सामने जो कस्टोडियल डेथ यहाँ पर होती है। तो रिसेंटली अभी कई सारी कस्टोडियल डेथ आप लोगों को देखने को मिली, हम लोगों ने डिस्कस किया था, ये नॉर्थ इंडिया साउथ इंडिया में भी देखने को मिली। तो उसी के बारे में एक एनालिसिस किया जा रहा है कि जो आज के डेट में जो देखिए होता क्या है, हर एक राज्य की उसकी खुद की पुलिस है, स्टेट पुलिस जिसको आप लोग बोलते हैं, ठीक है। तो स्टेट जो पुलिस होती है उसका गलत इस्तेमाल किया जाता है जो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा नॉर्मली। इसीलिए अरविंद केजरीवाल जी बार बार चिल्लाते रहते हैं कि पुलिस पावर हमारे हाथ में भी दो ताकि हम लोग सिचुएशन को कंट्रोल कर सकें। पर लेकिन पुलिस जो होती है वो गलत तरीके से पावर को यूज करती है, कई बार ऐसी चीजें देखने को मिलती है। केस अभी निकल के आया तमिलनाडु का, और ऐसे पास्ट में भी कई केस हम लोग देख चुके हैं। तमिलनाडु में अभी क्या हुआ, तमिलनाडु में यहां पर यह हुआ, एक फादर और सन को अरेस्ट किया गया, किस लिए, क्योंकि उनके द्वारा लॉकडाउन का वायलेशन किया गया। लॉकडाउन का वॉल्यूशन कैसे किया गया, इनकी मोबाइल की दुकान थी, इनके द्वारा थोड़े से ज्यादा समय तक इनको खोल ली गई मोबाइल की दुकान। तो फादर की एज थी 58 और सन की एज थी 31, दोनों को पकड़ कर ले गए। पकड़ कर ले गए तो पहले तो इनको वैसे ही एक तरीके से हरास किया गया, बाद में इनको कस्टडी में लेकर इनके साथ में मार पिटाई की गई होगी, तो दोनों की जान चली गई। तो जब जान चली गई तो न्यूज़पेपर में खबर फची, जो खबर छपी उसके साथ में यहाँ पर जो मुद्राई जो मदुरई बेंच है मद्रास हाईकोर्ट की, उसके द्वारा यहाँ पर सुमोटो एक्शन लिया गया, यानी कि उनके द्वारा बोला गया कि यहाँ पर ऐसी एक्टिविटी क्यों देखने को मिली। पुलिस बेसिकली क्या होती है, देखिए पुलिस जो होती है अगर आप लोग अंग्रेजों के टाइम पर माने तो बोलते थे कि दादागिरी का काम करती है, पर लेकिन आज के डेट में इंडिपेंडेंट कंट्री है तो पुलिस एक तरीके से जनता की नौकर है, पर लेकिन ये जनता के ऊपर रूल करने की कोशिश करती है, तो उसके चलते बार बार यहां पर ऐसी एक्टिविटी आप लोगों को देखने को मिलती है। यहां पर जो भी बात की जा रही है उसी के बारे में बात की जा रही है कि देखिए सबसे बड़ी तो बात है यहां पर जो पुलिस की एक्टिविटी देखने को मिलती है इसकी मजिस्ट्रियल जो प्रोब होनी चाहिए। अभी क्या किया गया यहां पर, दो तो सब इंस्पेक्टर और एक इंस्पेक्टर को इनके द्वारा सस्पेंड कर दिया गया। चलिए ये सही है, सस्पेंड किया गया। अब यहां पर 10 लाख रुपए दिए गए जो कंपनसेशन दोनों को, बाप को और बेटे को। पर लेकिन जो राइटर है वो बोल रहे हैं कि इससे काम नहीं चलेगा। सबसे पहले तो आप लोग यहां पर जो पुलिस है उनको इंसान बनाना चाहिए, क्योंकि आज के डेट में जो पुलिस है वो इंसान नहीं रह गई है, जानवरों की तरीके से बिहेव करने लगी है। तो पुलिस की जो पर्सनल इन्वॉल्वमेंट कई बार क्या होता है, कई बार अपनी पर्सनल दुश्मनी भी निकालने की कोशिश यहां पर पुलिस के द्वारा की जाती है जब यहां पर कंडीशन बनती है, यानी कि एक तरीके से अपनी पावर का गलत इस्तेमाल किया जाता है। होता तो है ये लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी, यानी कि लॉ को मेंटेन रखें, पर लेकिन कई बार क्या होता है अगर कोई लगता है कि कुछ गलत हो रहा है तो उसका भी एक तरीके से पावर का यूज कर कर वहां पर भी अपने मैटर को सेटल करने की कोशिश की जाती है। तो ये सबसे खतरनाक चीज होती है। अगर आप लोग यहां पर इस पर्टिकुलर एरिया में आप लोग देखो देखिए सबसे बड़ी बात जो यहां पर बोली गई है कि अगर आपको कोई और पर्सन ये काम कर रहा है उसके खिलाफ क्या होगी, एफआईआर होगी, उसको जेल में डाला जाएगा। तो सबसे पहले तो जिनके द्वारा ये पुलिस के द्वारा एक्टिविटी की गई है उनके खिलाफ एफआईआर करो दर्ज मर्डर की, क्योंकि उनके द्वारा भी ये मर्डर ही किया गया है। क्योंकि ओपन करना दुकान एक ऐसा कोई क्राइम तो था नहीं कि इसकी जान ले ली गई, तो इसको भी मर्डर की कैटेगरी में डाला गया है। तो सबसे पहले तो यहां पर इनके खिलाफ मर्डर की जो बेसिकली एफआईआर दर्ज करो स्टेशन, पुलिस स्टेशन के अंदर। दूसरा, इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन कराओ यहां से, यानी कि इंडिपेंडेंट अथॉरिटी होनी चाहिए जो इस पर्टिकुलर एरिया की इन्वेस्टिगेशन करे, ताकि फेयर इन्वेस्टिगेशन हो और यहां पर उनको सजा मिल सके जैसे कि एक नॉर्मल इंसान को सजा मिलती है। क्योंकि गलत इस्तेमाल करना पावर का यह बिल्कुल एक तरीके से क्राइम है यहां पर, और इस तरीके से आप लोग गलत इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसके लिए रूल और रेगुलेशन भी है जो इंडियन पिनल कोड के अंदर है, वो काफी इंपॉर्टेंट लगे मुझे। मुझे लगता था रूल और रेगुलेशन जो नॉर्मल जनता के लिए है, पर लेकिन खुद पुलिस के लिए भी रूल और रेगुलेशन है, अगर वो ऐसी हरकतें करते हैं तो उनको भी सजा मिल सकती है अगर कोई थोड़ा सा ज्यादा एफर्ट डाले तो आसानी से। तो उसी के बारे में अभी बात करूंगा। तो कस्टोडियल जो डेथ है यहां पर, ये एक तरीके से टॉर्चर किया जाता है, उसके चलते यहां पर देखने को मिलती है। और ये तरीके ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा है, ये ऐसा नहीं है कि अनकॉमन है, ठीक है, नॉट अनकॉमन, यानी कि एक तरीके से कॉमन है, ये नॉर्मली कई बार ऐसे केस देखने को मिलते रहते हैं। तो इसी के बारे में यहां पर बात की जा रही है। तो जो अभी बाप और बेटे की जान गई है, पुलिस के द्वारा टॉर्चर किया गया, तो ये कोई प्रोफेशनलिज्म नहीं है यहां पर। पुलिस के अंदर की पुलिस एक प्रोफेशनल पुलिस है, यहां पर इन्वेस्टिगेशन मेथड नहीं है कोई ये तरीके का इस तरीके से जिस तरीके से यूज किया जाता है। अगर फॉरेन कंट्री से आप लोग सीखो तो फॉरेन कंट्री में पुलिस की हिम्मत नहीं है कि किसी भी नॉर्मल सिटीजन के खिलाफ कुछ वो आंख उठाकर बोल दे, एक तरीके से वो अपना हिसाब अपने दायरे में रहकर काम करती है। पर लेकिन हमारी कंट्री में इसका जस्ट अपोजिट है। पुलिस एक तरीके से एक इतना गलत तरीके से काम करती है कि एक तरीके से जैसे ही उनको पावर मिलती है उनको लगता है कि बस वही यहाँ के मसीहा है। तो वो कंडीशन यहां पर चेंज करने की काफी जरूरी है, क्योंकि आज की डेट में आजाद हुआ था देश 1947 में, हम लोग कहां पर बैठे हुए हैं, 2020 में बैठे हुए हैं। अगर अब भी यहां पर जनता के हाथ में पावर नहीं आई, अब भी इस तरीके से जनता जो डरेगी अगर पुलिस से, और इस तरीके की एक्टिविटी यहां पर देखने को मिलेगी, इलीगल तरीके से यूज किया जाएगा, यूज नहीं मिसयूज है ये पावर का, तो ये सही तरीका यहां पर नहीं होगा। करंट लॉकडाउन में कई सारे ऐसे केस देखने को मिले, नॉर्थ, नॉर्थ इंडिया में भी कई सारी ऐसी चीजें यहां पर देखने को मिली कि पुलिस के द्वारा सिटीजन के ऊपर अटैक किया गया, कई सारी वीडियो वायरल भी हुई, कई सारे पुलिस वाले हालांकि सस्पेंड भी हुए, पर लेकिन सस्पेंड करना कोई सोल्यूशन नहीं है, उनके खिलाफ केस होना चाहिए और केस चलने के बाद में उनको भी सजा मिलनी चाहिए जैसे एक नॉर्मल सिटीजन को सजा मिलती है, क्योंकि इसके लिए हमारी कंट्री में प्रावधान है इंडियन पीनल कोड में। ये आप लोग याद रख सकते हैं। अगर कोई पुलिस वाला आप लोगों को हरास करता है तो उसको ये सेक्शन आप लोग बता सकते हैं कि हम भी जानते हैं कि तुम्हारी भी औकात क्या है, तो तुमको औकात दिखाई जा सकती है। सबसे पहले सेक्शन की बात की जा रही है सेक्शन 188। तो सेक्शन 188 क्या है यहां पर, ये एक तरीके से अगर कोई पुलिस पुलिस जो सर्वेंट है यहां पर वो डिसओबे करता है रिस्ट्रिक्शन को एक तरीके से, यानी कि एक तरीके से अपनी ड्यूटी को गलत इस्तेमाल करता है, तो सेक्शन 188 है। इसी के साथ में आप लोग बोल सकते हैं सेक्शन 383, अगर कोई एक्सटोर्शन या थ्रेट बोलता है, यानी कि अपनी पावर का इस्तेमाल दिखाता है कि मैं पुलिस वाला हूं ये कर दूंगा, तो सेक्शन 383 उसके ऊपर लगेगा डायरेक्ट। सेक्शन 506 है इसके लिए अगर कोई क्रिमिनल इंटीमेशन करता है, यानी कि गलत तरीके से हरास करने की कोशिश करते हैं, तो उसके लिए भी सेक्शन है इंडियन पिनल कोड में जॉब की जॉब जाएगी और पूरी जिंदगी जेल में पड़ा रहेगा। बस कंडीशन ये है कि थोड़ी सी हिम्मत लोग हार जाते हैं जब यहां पर पुलिस वाला कोई सामने होता है। तो इसी के लिए बात की जा रही है कि जनता को अवेयर कराना चाहिए इन सेक्शन के बारे में, ताकि कोई भी पुलिस वाला उल्टी सीधी हरकतें यहां पर जनता के साथ में न कर सके, और अगर कोई ऐसा कर रहा है तो उनके खिलाफ भी प्रॉपर यहां पर केस चल सके। सबसे बड़ी बात है अवेयरनेस की, ठीक है, अवेयरनेस नहीं रहती है लोगों को, जिसकी वजह से चीजें देखने को मिलती है, वरना हर एक इंसान अपने दायरे में रहकर काम करेगा। तो ये चीजें आप लोग यहां से समझ सकते हैं। तो जो क्रूरता देखने को मिलती है इसके चलते रेस्पॉन्सिबल कौन है, वो है हायर अथॉरिटी, जैसे आईपीएस लेवल की कैटेगरी के जो लोग हो गए, ठीक है, जिनके पास में पावर होती है, या फिर उस लेवल के पॉलिटिशियन हो गए उस एरिया के, वो सबसे ज्यादा यहां पर पुलिस एक तरीके से उनके अंडर में काम करती है। पर लेकिन देखिए पॉलिटिशियन अपनी जगह, सबसे जो सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी यहां पर होनी चाहिए उस एरिया का जो आईपीएस हुआ है, जिसको कप्तान बोला जाता है, ठीक है, तो वो यहां पर उसके हाथ में रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए। अगर वो ढंग से काम करेगा तो सारे जो हैं वो एक तरीके से लेवल में काम करेंगे। अगर वो ढील छोड़ेगा तो फिर देखिए पुलिस है वो एक तरीके से गलत तरीके से काम करेगी, उनको लगेगा कि टॉप अथॉरिटी हमारे साथ में है। तो सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी इनके ऊपर आनी चाहिए यहां पर, तो तब जाकर यहां पर सिचुएशन संभलेगी। क्योंकि नीचे वाले जो तबका होता है ना, वो ऊपर वाला एक फटकार लगाते तो सारे लाइन में लग जाते हैं, पेंट में सुसु करने लग जाते हैं जब ऊपर से फटकार लगती है। आप लोगों ने देखा होगा जब यहां पर गवर्नमेंट जब थोड़ी सख्त हो जाती है तो सब कुछ एकदम ढंग से काम करना स्टार्ट कर देते हैं। तो कहीं ना कहीं जो कमी है वो टॉप अथॉरिटी के अंदर है। अगर टॉप अथॉरिटी सुधरेगी, वो रेस्पॉन्सिबिलिटी लेगी, अगर कुछ ऐसा एरिया में कहीं हो रहा है तो फिर सारी चीजें सुधर जाएगी। चलिए एक इंटरेस्टिंग उदाहरण आप लोगों को बताता हूं, ये हिस्ट्री का। हिस्ट्री में आप लोगों ने नाम सुना होगा अलाउद्दीन खिलजी का। अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पर एडमिनिस्ट्रेशन इतना शानदार हुआ करता था। अगर आप लोग मार्केट में गेहूं लेने जा रहे हैं, गेहूं आप लोगों ने एक किलो लिए और सामने वाले ने आप लोगों को एक किलो की जगह कुछ कम दे दिए, सौ ग्राम कम दे दिए, तो अलाउद्दीन खिलजी के एडमिनिस्ट्रेशन में यह हुआ करता था कि सामने वाले का सौ ग्राम मांस निकाल लो या उसका खून निकाल लो सौ ग्राम, तो हमेशा कोई भी सौ ग्राम कम नहीं, सौ ग्राम ज्यादा तोलता था। ये क्या होता है, ये होता है एक तरीके से रूल और रेगुलेशन, यानी कि जब सामने वाले को खौफ रहेगा कि अगर तूने कुछ गलत किया तो तेरे साथ में क्या गलत होगा, कि सौ ग्राम अनाज के लिए सौ ग्राम तेरा गोश्त निकलेगा, तो सामने वाला सौ क्या दो सौ ग्राम ज्यादा देगा, ठीक है। और इस तरीके से कस्टमर को भगवान समझेगा, कहीं भी कभी भी उल्टा सीधा कुछ करने की कोशिश नहीं करेगा। इसीलिए हिस्ट्री में सबसे शानदार जो मार्केट रिफॉर्म माने जाते हैं वो माने जाते हैं अलाउद्दीन खिलजी के। उसने शानदार तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन को इंप्लीमेंट किया। तो वहां से भी चीजें सीखकर आप लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं कि अगर हायर अथॉरिटी चीजों को ढंग से इंप्लीमेंट करेगी तो ये सिचुएशन कभी भी आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। तो ये था कंप्लीट आर्टिकल, तो ये चीजें आप लोग भी याद रख सकते हैं और थोड़ा सा अच्छे से अपनी लाइफ में भी इंप्लीमेंट इनको आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। आइए अब चलता हूं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट आर्टिकल भी काफी इंपॉर्टेंट आप लोग बोल सकते हैं, खासकर जो पेंडेमिक चल रहा है इसके चलते ये एक अलग डायरेक्शन यहां पर दिखाने की कोशिश की जा रही है। सबसे बड़ी बात क्या है, यहां पर ड्रग एब्यूज के बारे में बात की जा रही है। देखिए जब इंसान की लाइफ में टेंशन होती है, फ्रस्ट्रेशन होता है या फिर कोई और कंडीशन चल रही होती है, जॉब नहीं चल रही होती है, फैमिली में प्रॉब्लम होती है, तो उस टाइम पर इंसान क्या करता है, बहुत सारे लोग जो है दारू पीना स्टार्ट कर देते हैं, बहुत सारे लोग जो है दवाई की नशे करना स्टार्ट कर देते हैं। और यहां पर ऐसी चीजें पास्ट में भी देखने को मिली है। 2008 में जब रिसेशन चल रहा था, बहुत सारे लोगों की जान गई थी, उस टाइम पर भी ऐसी कंडीशन देखने को मिली थी कि ये जो यूज है वो बढ़ चुका है। और इसी की कंडीशन आप लोगों को फिलहाल अभी देखने को मिल रही है यहाँ पर, जब फिलहाल प्रेजेंट टाइम में सिचुएशन आप सामने निकल कर आ रही है, तो उसी के बारे में पूरा एनालिसिस यहां पर किया जा रहा है। तो ऐसे भी क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में बन सकते हैं, तो इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान से रखिएगा। एक ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी पूछूंगा वीडियो के एंड में, जिससे आप लोग यहां पर और कई सारी बातें जानने को मिलेगी। तो देख लेते हैं जो अभी यहां पर जो इलिसिट ड्रग यानी कि अवैध दवाइयां जो आप लोगों को देखने को मिल रही है मार्केट में, उनकी अवेलेबिलिटी बढ़ गई है। रीजन क्या है? डिमांड। डिमांड होगी तो सप्लाई होगी, अगर डिमांड नहीं होगी तो सप्लाई नहीं होगी। हर एक चीज मार्केट में आप लोगों के लिए अवेलेबल तब होती है जब मार्केट में डिमांड होती है। तो कोविड नाइनटीन क्राइसिस जो है उसके बारे में अगर आप लोग बात करते हैं तो सबसे बड़ी बात यहां पर यह है कि कहीं ना कहीं जो चीजें हैं वो हेल्थ सिस्टम के ऊपर काफी ज्यादा इंपैक्ट डालती हुई नजर आ रही हैं, जिसके चलते दूसरे एरिया में जो हेल्थ का एरिया है वो ढंग से हम लोग समझ पा रहे हैं कितना फ्रजाइल एरिया हो गया है, यानी कि कितना ढंग से काम नहीं कर पा रहा है। इकोनॉमिक जो डाउन टर्न है वो कॉज होता है ग्लोबल पेंडेमिक, एक तरीके से जो यहां पर अभी कंडीशन देखने को मिल रही है उसके चलते तो कई सारी वनरेबिलिटी जो है, खासकर ड्रग ट्रैफिकिंग और रियल टाइम जो क्राइम है यहां पर इससे रिलेटेड क्राइम है, यानी कि कोई घर में नशा करके आएगा तो बच्चों को पीटेगा। अभी ट्विटर पर एक वीडियो देख रहा था यहां पर बड़ी ही बुरी तरीके से एक हस्बैंड जो था वो अपनी वाइफ को पीट रहा था। वो जो वीडियो थी एक बार तो मन किया शेयर करूं, पर फिर मुझे लगा कि ऐसी चीजें देख के इंसान और इरिटेट होता है, फिर मैंने उसको शेयर नहीं किया। बच्चा था छोटा सा, उसके पास में लेटा हुआ है और वो क्या कर रहा है, वो अपनी वाइफ को पीटे जा रहा है और सामने से वीडियो भी बनवा रहा है। तो वो काफी इरिटेटिंग मुझे फैक्ट लगा कि क्या कि क्या कंडीशन देखने को मिलती है। यानी कि एक तरीके से आ, कई बार ऐसे एरिया आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो इंसान शराब पीता है, दारू पीता है, वहां पर ये चीजें बड़ी नॉर्मल आप लोगों को नजर आएंगी। और कहीं ना कहीं जो औरतें हैं वो भी उसको एक्सेप्ट करने लगती हैं कि हाँ ये होना ही होना है। तो वो भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, उनको एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए, उसके खिलाफ आवाज उठानी चाहिए। पर मैंने आप लोगों को डेटा भी बताया था कि आज की डेट में अगर अगर आज की डेट में हंड्रेड परसेंट अगर क्राइम हो रहे हैं तो उनमें से बीस या दस परसेंट औरतें ऐसी होती हैं जो पुलिस स्टेशन जाती हैं या फिर किसी रिश्तेदार को बताती हैं कि उनके साथ में ऐसा हो रहा है। तो उससे क्या होता है, उससे ये हो रहा है कि सामने वाला जो ये हरकतें कर रहा है उसकी पावर और ज्यादा बढ़ जा रही है कि वो एक तरीके से और ज्यादा मारपीट कर रहे हैं वहां पर, और ज्यादा ऐसी हरकतें करेगा। अगर उसके मन में थोड़ा सा खौफ रहेगा तो वो ऐसी हरकतें यहां पर नहीं करेगा। और ये मैक्सिमम आप लोगों को फैमिली में देखने को मिलता है उस टाइम पर जब घर में जॉब नहीं होती है या फिर कोई दूसरी ऐसी कंडीशन नजर आती है कि कोई वनरेबल कंडीशन रहती है। तो ये सिचुएशन यहां पर आप लोगों के सामने है। ग्लोबल रिसेशन 2008 में देखने को मिला था, फाइनेंशियल क्राइसिस, उस टाइम पर भी यहां पर वनरेबिलिटी खासकर मार्जिनल ग्रुप जो है, जैसे यूथ हो गया, वुमेन हो गया, पुअर सोसाइटी का स्टेटा हो गया, वहां पर ये चीजें बढ़ती हुई नजर आई। इसी के साथ में अगर बात करें सोशियो इकोनॉमिक क्राइसिस, अगर आप लोग बात करते हैं तो एक तरीके से अफोर्ड नहीं कर पाता ऐसी एक्टिविटी, पब्लिक हेल्थ और सेफ्टी दोनों खतरे में यहां पर पड़ जाती है जब ऐसी सिचुएशन देखने को मिलती है। तो ऑल ओवर वर्ल्ड अगर मैं आप लोगों को बात करूं, ये ऐसा नहीं कि हमारी ही कंट्री में है, ऑल ओवर वर्ल्ड में आप लोगों को देखने को मिलेगी ये महान करतूतें जब यहां पर ये स्लो डाउन चलता है या फिर कोई ऐसी एक्टिविटी होती है, लोगों की जॉब जाती है, ठीक है। इसी के साथ में एक तरीके से स्टिग्मा भी रहता है यहां पर सोसाइटी में कि हाँ ऐसा कुछ होने वाला है, इनइक्वलिटी बढ़नी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जिनको बोला जाता है कि हाँ ये चीजें हम लोग कंट्रोल करेंगे, सस्टेनेबल वे में तरीके से चीजों को आगे लेकर चलेंगे, वो सारी चीजें रुक जाती हैं। तो इसलिए सोचने के लिए यहां पर मजबूर होना पड़ता है कि क्या सही है और क्या गलत है, तो उसको थोड़ा सा फोकस देकर चलने की बात की जाती है।
अगर नेक्स्ट यहां पर बात करें डेवलप्ड कंट्री के बारे में, तो डेवलप्ड कंट्री के बारे में बात करें तो ये चीजें ज्यादा देखने को मिलती हैं। जो ड्रग्स यूज है डेवलप यानी कि जो अमीर कंट्री है उनमें ज्यादा बढ़ जाता है। ये क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में बन सकता है स्टेटमेंट की फॉर्म में कि जब जब यहां पर कोई ऐसी एक्टिविटी देखने को मिलती है तो कहां पर ज्यादा यूज बढ़ता है, तो डेवलपिंग कंट्री में या फिर डेवलप कंट्री में। तो डेवलप कंट्री में ज्यादा बढ़ता है क्योंकि इसको खरीदने के लिए पैसा चाहिए, तो हमारी कंट्री में तो वैसे ही लोगों के पास में जो सिचुएशन ज्यादा अच्छी नहीं रहती है, तो इसलिए प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो वेल्थियर जो यहाँ पर सोसाइटी है सेगमेंट, उसमें आप लोगों को हाइयर ड्रग यूज आप लोगों को देखने को मिलेगा, वो शराब पीना शानदार तरीके से स्टार्ट करते हैं। अगर नेक्स्ट यहां पर बात करें, only one out of eight people जो है यहां पर वो ड्रग रिलेटेड ट्रीटमेंट को रिसीव कर पाते हैं, यानी कि आठ अगर लोग यहां पर दवाइयां यूज कर रहे हैं आज के डेट में, तो उनमें से एक पर्सन ऐसा होता है जिसको यहां पर ड्रग रिलेटेड ट्रीटमेंट मिल पाता है। ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट बोल रही है। तो वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट के हिसाब से माने तो आठ लोगों में से एक लोग को ट्रीटमेंट मिल पाता है। टोटल मिलाकर three point five six three वो सॉरी 35.6 मिलियन जो लोग हैं आज के में ये सफर कर रहे हैं। 1 मिलियन is equal to 10 lakh, ठीक है। तो उससे आप लोग लगा सकते हैं कि कितने लार्ज स्केल पर जो लोग हैं आज के में इस पर्टिकुलर ऑर्डर से सफर कर रहे हैं, डिसऑर्डर से। नेक्स्ट यहां पर वुमेन के बारे में बात करते हैं। 1 आउट ऑफ 3 ड्रग यूजर जो है उसमें से वुमेन है, यानी कि अगर तीन लोग अगर यहां पर आज के में ड्रग यूज कर रहे हैं, यानी कि कोई ऐसा नशा कर रहे हैं, तो उन तीन में से एक वुमेन भी है यहां पर, यानी कि यहां पर वुमेन भी यहां पर पीछे नहीं है इस पर्टिकुलर एरिया में, यह भी यहां पर रिपोर्ट के द्वारा बोला गया, ठीक है। पर लेकिन जब यहां पर इलाज की बात करते हैं तो वुमेन जो है only one out of five people जो है वो ट्रीटमेंट की कैटेगरी में आते हैं, तो उनमें से एक वुमेन, यानी कि पांच लोगों को अगर ये बीमारी है, ये ड्रग एडिक्सिटी की यहां पर, तो उसमें से एक को यहां पर इलाज मिल पाता है जो वुमेन है यहां पर। बाकी आप लोगों को देखने को मिलेगा जो बेसिकली प्रिजन जो एक तरीके से माइनॉरिटी या इमिग्रेंट या फिर डिस्प्लेस्ड सेक्शन जो होता है उनके खिलाफ भी यहां पर डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये सारी कंडीशन आप लोगों के सामने निकल कर आती है, यानी कि डूबते हुए को डुबाया जाता है और उठते हुए को सब सलाम करते हैं, वो सिचुएशन आप लोग बोल सकते हैं। अगर बात करें तो दोस्तों देखिए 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 क्या होता है बेसिकली यहाँ पर जो अभी यहाँ पर ये नंबर मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, ये कुछ ऐसे पॉइंट भी हैं जो आप लोग अगर आंसर राइटिंग कर रहे हैं, ठीक है, आंसर राइटिंग कर रहे हैं या फिर आप लोग ऐसे लिख रहे हैं, तो ऐसे पॉइंट्स अगर आप लोग यूज कर लेते हैं ना, तो राइटर को ये लगता है, वो सॉरी एग्जामिनर को ये लगता है कि हाँ अच्छे से चीजों को पता है, फैक्ट और फिगर के साथ में यहाँ पर चीजों को एक्सप्लेन कर रहा है सामने वाला। तो जो यहाँ पर बात बोली गई है दो सौ उनहत्तर मिलियन यानी कि 269 मिलियन जो लोग हैं आज के में वो ड्रग यूज कर रहे हैं। 2018 का डेटा है आप लोगों के सामने। अप टू 30% जो है यहाँ पर 2009 के डेटा के हिसाब से अगर माने तो एडोलेसेंट और यूथ एडल्ट तो यहाँ पर जो एक तरीके से वो पर्सन थे जो लार्ज शेयर आप लोगों को देखने को मिलता है यूजर का। इसको थोड़ा समझिए, एक पर्सन है जो 40 से 45 साल की एज में यहां पर कोई ड्रग दवाई या बीड़ी सिगरेट तंबाकू खाना स्टार्ट करता है, तो यहां पर क्या हो गया, अब यहां पर ये कस्टमर जो है ये 10 से 20 साल रहने वाला है, ज्यादा से ज्यादा 30 साल रहने वाला है। अगर कोई कस्टमर इनका बन जाए 10 से 15 साल के अंदर में, तो आप लोग ये देखिए कितने लंबे समय तक वो कस्टमर रहने वाला है। इसीलिए जो नई नई जो प्योद होती है, यानी कि नए नए जो बच्चे होते हैं जिनको ज्यादा पता नहीं रहता है और इन चीजों में ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं रहती है, उनको यहाँ पर बेसिकली इसके अंदर डालने की कोशिश की जाती है। तो उससे क्या रहता है, उनको लंबे समय तक कस्टमर मिल जाता है। तो इसीलिए यहाँ पर जो लोग हैं ज्यादातर बच्चों को फोकस करते हैं इस पर्टिकुलर एरिया में। तो इसलिए रेस्पॉन्सिबिलिटी है माता पिता की, सोसाइटी वालों की, कि बच्चों को इन चीजों से यहाँ पर बचा के रखे। गवर्नमेंट जो है वो रिपीटेडली यहां पर बात करती है इन चैलेंज को टैकल करने के लिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के तहत चीजों को सुधारने के लिए। मिनिस्ट्रियल डिक्लेरेशन के द्वारा अडॉप्ट किया गया था एक कमीशन ऑन नारकोटिक्स ड्रग्स। पर लेकिन अगर ढंग से देखा जाए तो इनके द्वारा जब डेवलपमेंट असिस्टेंस की बात की जाती है, इसके लिए जो ड्रग को कंट्रोल करते हैं वो 90 परसेंट घटा दिया गया है। यानी कि पहले जो पैसा मिलता था आज के डेट में 90 प्रतिशत कम कर दिया गया 2000 से लेकर 2017 तक। यानी कि बोलने के लिए तो ये कह रहे हैं कि हम लोग इन चीजों को कम करेंगे, पर लेकिन जब यहां पर फंड देने की बात आती है तो फंड जो है नब्बे प्रतिशत कम कर दिया गया है। तो इस तरीके से फंडिंग जो है बेसिकली वो जरूरी है यहाँ पर एड्रेस करने के लिए ऐसी प्रॉब्लम को, तो बजट काफी ज्यादा जरूरी है पर लेकिन वो नहीं मिल पाता है। तो इसलिए इंटरनेशनल डोनर अटेंशन की यहाँ पर काफी इंपॉर्टेंस यहाँ पर देखने को मिलती है, वो इस पर फोकस देते हैं। जैसे Bill and Melinda Gates Foundation हो गए और भी कई सारी ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर काम करती है, आप लोगों को नजर आएगी कई सारे ऐसे सोशल कॉज में यहाँ पर। पर लेकिन हमारी कंट्री में जो गवर्नमेंट है वो यहाँ पर इससे हाथ खींचती जा रही है। इंटरनेशनल कोऑपरेशन इंक्रीज अगर आप लोग देखें कंट्रोल ड्रग मेडिकल पर्पज के लिए, प्रिवेंट जो डाइवर्स, इसी के साथ में डाइवर्सन, इसी के साथ में एब्यूज, ये सारी चीजें अगर आप लोगों को देखने को मिलेगी। लो को स्ट्रेंथ करने की जरूरत है यहाँ पर, वो भी काफी जरूरी है। डिसमेंट एक तरीके से यहाँ पर बात की जाए डिसमेंटल करने की जरूरत है जो यहाँ पर ट्रांजिशनल ऑर्गेन जो ऑर्गेनाइज क्राइम देखने को मिलते हैं, ठीक है, तो सॉरी ट्रांसनेशनल यानी कि एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जो क्राइम होते हैं। तो इसी के चलते हम लोग को स्ट्रेटजी बनाने की जरूरत है कंट्री लेवल पर और रीजनल लेवल पर भी। यानी कि सोल्यूशन बताए गए हैं यहां पर कि आप लोगों को ऐसा करना चाहिए, ठीक है, कि अगर कोई दवाई आप लोग बेच रहे हैं तो वो दवाई के पर्पज से ही है, यानी कि यहाँ पर कोरेक्स की सीसी बेची जा रही है तो कोई उसको अपना जो नशे की दवाई करता है उसको शराब नहीं मिली तो कोरेक्स की दो तीन सीसी गटक गया कि हाँ चलो आज का पैक तो पूरा हो गया। तो वो हरकतें नहीं होनी चाहिए, जान भी इंसान की जा सकती है इस तरह की एक्टिविटीज में, तो वो प्रॉपर वे में आप लोगों को उन चीजों को मैनेज करना पड़ेगा। तो ये बातें यहाँ पर इसके चलते बोली जा रही हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट आर्टिकल था, इसके बारे में थोड़ा सा याद रखिएगा, रिपोर्ट के बारे में भी कई बार क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में बन जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल जो है वो भी काफी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ध्यान से उसको भी सुनना है और क्वेश्चन भी आप लोगों के सामने। Can online learning replace the school classroom, क्या ऑनलाइन लर्निंग जो है वो स्कूल क्लासरूम को रिप्लेस कर सकती है? तो यह है आप लोगों के सामने क्वेश्चन जो कि आप लोगों को अटेम्प्ट करना है कि ऑनलाइन पढ़ाई ऑफलाइन पढ़ाई को रिप्लेस कर सकती है क्या, ठीक है। तो इसके ऊपर आप लोगों को कमेंट कर रहे हैं, तो इसको थोड़ा समझ लेते हैं। पहले तो आप लोग यहां पर समझ सकते हैं, ये मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि हमारी कंट्री में एजुकेशन सिस्टम कैसा है। तो ये कई सारे पोर्शन में डिवाइड है, एक को बोलते हैं एलिमेंट्री एजुकेशन, दूसरे को बोलते हैं सेकेंडरी एजुकेशन, तीसरे को बोलते हैं हायर एजुकेशन, और इससे पहले होती है प्री प्राइमरी। प्री प्राइमरी जो आप लोगों की रहती है वो पांचवी तक रहती है, ठीक है। तो आप लोगों को बताओ, वो सॉरी पांचवी तक रहती है, कह रहा हूं पांचवी, पांच की एज तक रहती है यहाँ पर, जहां से आप लोगों की कक्षा एक स्टार्ट होती है, यानी कि नर्सरी, एलकेजी, यूकेजी, वो सारी जो क्लास होती है उनको प्री प्राइमरी बोला जाता है। प्राइमरी जो आप लोगों की स्टार्ट होती है वो एक क्लास से स्टार्ट होती है और छह की एज से स्टार्ट होती है। हमारी कंट्री में जो एलिमेंट्री एजुकेशन है, एलिमेंट्री एजुकेशन के बारे में आप लोगों से बात करूं तो ये दो कैटेगरी में डिवाइड होती है, एक को प्राइम, एक को आप लोग प्राइमरी स्कूल बोलते हैं, दूसरे को अपर प्राइमरी स्कूल बोलते हैं। तो छह से लेकर चौदह साल की जो एजुकेशन है हमारी कंट्री में वो फ्री एजुकेशन यहां पर होती है, यानी कि ये जो एजुकेशन है ये फ्री एजुकेशन की कैटेगरी में यहां पर आती है। तो इसके बारे में आप लोग जरूर आइडिया रखिएगा, ये फ्री एजुकेशन इसको बोला जाता है हमारी कंट्री में, यानी कि हक है हमारी कंट्री में हर एक बच्चे की कि ये एजुकेशन तो उसको कम से कम मिलनी ही मिलनी है, ठीक है। तो इसके बारे में याद रखिएगा। सेकेंडरी जो यहां पर बोला जाता है सेकेंडरी एजुकेशन, इसमें सेकेंडरी एजुकेशन आती है, सीनियर सेकेंडरी एक तरीके से सेकेंडरी एजुकेशन होती है और सीनियर सेकेंडरी, यानी कि ये तो आठवीं तक रहता है यहां पर, फिर दसवीं, नौवीं और दसवीं में आप लोगों को सेकेंडरी और दसवीं और ग्यारहवीं में सीनियर सेकेंडरी, और फिर हायर एजुकेशन स्टार्ट हो जाती है B tech, M tech, M B, M B MBA, वो सारी चीजें, वो आप लोगों की हायर एजुकेशन स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो ये डेटा है आप लोगों के सामने, याद रखिएगा। तो कंपलसरी एजुकेशन कौन सी है वो क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में बन जाता है। तो हर एक लेवल की एजुकेशन के बारे में आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी होनी चाहिए। अब आर्टिकल की ओर चलूंगा तो आप लोग आर्टिकल को थोड़ा सा अच्छे से समझ पाएंगे। कोविड नाइनटीन आउटब्रेक के चलते हमारी कंट्री में नहीं, ऑल ओवर वर्ल्ड में हालांकि ये चीजें देखने को मिल रही हैं, पर ये आर्टिकल हमारी कंट्री के ऊपर फोकस दे रहा है। कोविड नाइनटीन आउटब्रेक जो है यहाँ पर ये एकेडमिक ईयर जो है वो कैंसिल हो गए, कई सारे क्लासरूम एग्जाम भी यहाँ पर कई सारे कैंसिल पोस्टपोन कर दिए गए हैं। तो ये सिचुएशन आप लोगों को देखने को मिल रही है। कई सारे बच्चे जो थे उनको प्रमोट कर दिया गया नेक्स्ट जो लेवल पर, ठीक है। तो ये सिचुएशन यहां पर निकल कर आई। तो सबसे पहले क्या बात बोली जा रही है कि जो स्टूडेंट है आज के डेट में देखिए उनकी स्टडी जो होनी चाहिए वो मिस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। स्कूल जो है आज के डेट में आप लोगों को पता है वो ओपन नहीं हो रहे हैं, तो कम से कम ऑनलाइन एजुकेशन मिलनी चाहिए, ठीक है। जो बच्चे हैं यहाँ पर अटेंड किया जा रहा है जो लेक्चर उनको गैजेट के थ्रू, तो गैजेट के थ्रू वो अपना लेक्चर अटेंड कर रहे हैं, यानी कि किसी न किसी तरीके से अपना लेक्चर उनको मिल पा रहा है। इसी के साथ में कई सारे जो बात की जा रही है हाउ अगर आप लोग वैसे कंडीशन देखोगे तो अगर बात करेंगे डिबेट के बारे में, ठीक है, इसी के साथ में कई सारी कंडीशन आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगी। जो सिचुएशन है उसके बारे में अगर बात करते हैं तो जो स्टूडेंट है उसके बारे में अगर आप लोग सिचुएशन को देखोगे तो कंडीशन यहां पर यह है कि देखिए आज की डेट में यह बोला जा रहा है कि अगर बच्चे को आप लोग लैपटॉप के सामने बैठाओगे तो लैपटॉप के सामने जब बच्चा बैठेगा तो उसका स्क्रीन टाइम बढ़ जाएगा, यानी कि अगर कोई बच्चा मैक्सिमम टाइम कंप्यूटर यूज कर रहा है, उसकी आंखों में प्रॉब्लम है तो और ज्यादा आंखों में प्रॉब्लम बढ़ सकती है, और अभी बचपन में ही उसकी आंखें जो है कंप्यूटर के सामने इतने लंबे समय तक अगर रहेंगी तो आगे उसको और भी प्रॉब्लम आगे आने वाले टाइम में देखने को मिल सकती है। तो प्री प्राइमरी जो क्लास है उसमें क्लास सेकंड तक यहां पर क्या किया गया, pre primary to class second तक यहां पर महाराष्ट्र में बैन कर दी गई है ऑनलाइन एजुकेशन, ऑनलाइन क्लास, ठीक है। कर्नाटका और महाराष्ट्र में जो यहां पर इसको एक्सटेंड कर दिया गया पांचवी, यानी कि महाराष्ट्र कर्नाटका ये कुछ ऐसे राज्य हैं, मध्य प्रदेश, जहां पर बोला जा रहा है कि स्क्रीन टाइम ज्यादा होता है, इसकी वजह से बच्चे पर नुकसान पड़ सकते हैं, तो उनको ये वाली एजुकेशन यहां पर नहीं दी जाएगी, ठीक है। तो इसके चलते ये बात यहां पर की जा रही है। अब यहां पर जो बात करते हैं, ये पहले प्रोज रहेंगे इसके कि हां सपोर्ट किया जा रहा है ऑनलाइन एजुकेशन को, फिर इसके कौन हम लोग देखेंगे कि इसके नुकसान क्या है। तो इस तरीके से ये आर्टिकल हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात की जा रही है कि हाँ कि यहां पर जो इसका ऑनलाइन क्लास है तो कि स्क्रीन टाइम बढ़ेगा, नॉर्मल सी बात है। चिल्ड्रन जब देखिए अगर कहीं जा नहीं सकते हैं, ठीक है, तो स्क्रीन टाइम तो वैसे भी उनका रहता है, कभी टेलीविजन देखते हैं, कभी कंप्यूटर देखते हैं, कभी मोबाइल देखते हैं, तो वैसे भी वो सारी स्क्रीन तो देखते रहते हैं। जब वो सारी स्क्रीन ऑलरेडी देख रहे हैं, अगर पढ़ेंगे नहीं तो टीवी देखते हुए आप लोगों को नजर आएंगे, क्योंकि लॉकडाउन में चल रहे हैं। तो अगर यहाँ पर स्क्रीन टाइम बढ़ रहा है तो दिक्कत क्या हो रही है, तो कोई ज्यादा दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए। चिल्ड्रन जो है आज के डेट में अगर ये यहाँ पर बात करें पेंडेमिक के ड्यूरेशन में, तो उससे पहले भी एडिक्टेड थे स्क्रीन टाइम के, कभी टीवी देख रहे हैं, कंप्यूटर देख रहे हैं, तो कभी मोबाइल देख रहे हैं। तो अभी आप लोग बोले कि स्क्रीन टाइम बढ़ रहा है, अभी ये सिचुएशन देखने को मिल रही है, तो ये सही तरीका नहीं होगा इसको इस तरीके से समझने का, ठीक है। तो यानी कि एक तरीके से जब ऑप्शन नहीं है तो अगर आप लोगों के पास में ऑप्शन मिल रहा है पढ़ाई को कंटिन्यू करने का, तो क्यों कंटिन्यू आप लोग इसको नहीं कर पा रहे हैं, तो ये तो कंटिन्यू होनी चाहिए। नेक्स्ट यहां पर अगर बातें की जाए ऑनलाइन लेसन के बारे में तो मोस्ट स्कूल जो है वो डिपेंड आज के डेट में हो गए स्क्रीन के, नो स्क्रीन के ऊपर डिपेंड नहीं है। अगर देखा जाए मोस्ट स्कूल की, हाँ स्क्रीन के बारे में आप लोगों को बात करनी है कि स्क्रीन पर ही 24 घंटे देखने हैं, क्योंकि कई सारे स्कूल के हैं वेरियस एक्टिविटीज करा रहे हैं। जैसे यहाँ पर अगर अभी बात करें यहाँ पर पेंटिंग कॉम्पिटिशन चल रहे हैं, तो पेंटिंग कॉम्पिटिशन क्या करना है, उनको अपनी खुद की पेंटिंग बनानी है, तो वो स्क्रीन पर तो वो बनाएंगे नहीं, खुद की पेंटिंग वो अपनी कॉपी पर बनाएंगे, अपनी आर्ट कॉपी पर बनाएंगे और फिर उसका फोटो स्क्रीन स्कैन कर उसको सेंड करेंगे। तो ये एक तरीके से स्क्रीन टाइम बढ़ना तो हुआ नहीं। कई सारे जो सेशन कंडक्ट करा रहे हैं योगा, तो योगा सेशन जब कंडक्ट कराया जाता है तो थोड़ी देर के लिए स्क्रीन पर देखना है, मैक्सिमम टाइम नहीं। उसके बाद में अपना बैठकर योगा करो। कई सारे स्टूडेंट्स ये पूछ रहे हैं कि एक्सपेरिमेंट करो किचन के अंदर जाकर, तो किचन में तो स्क्रीन में नहीं देख रहे हैं वो, यहाँ पर वो क्या कर रहे हैं कि वो अपने आप एक्सपेरिमेंट करें। किसी को बोला गया सलाद बना, सलाद वगैरह बना के लाओ घर में एक तरीके से, यानी कि उनको कई सारी एक्टिविटीज दे रही हैं जो कि ऐसा नहीं कि हर टाइम स्क्रीन पर ही बैठाना है उनको, तो अलग अलग एक्टिविटीज भी उनको बताई जा रही हैं। चिल्ड्रन जो है आज के डेट में जो यहाँ पर अगर बात करें तो स्टोरी टेलिंग जो सेशन है उसके बारे में बात करें तो हाँ कुछ टाइम तक देख सकते हैं, देखना नहीं तो सुन भी सकते हैं, वो भी चीजें आप लोग देखते हैं, तो उसमें भी ऑप्शन है यहाँ पर अगर देखा जाए। इसी के साथ में अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि हमारे पास में क्लासेस करने का कोई और तरीका नहीं है, और जो बच्चे का एक टाइम होता है ना, जो माइंड डेवलपमेंट का टाइम होता है, अगर उस टाइम पर उसका माइंड डेवलपमेंट नहीं हो पा रहा है, उसको ढंग से सपोर्ट नहीं मिल पा रही है, तो वो टाइम ड्यूरेशन अगर बच्चे का निकल गया तो बच्चे की लाइफ जो है वो काफी नेगेटिव तरीके से हैम्पर हो सकती है। तो एक तरीके से बच्चे का जो डेवलपमेंट का टाइम होता है उसके चलते उसको सपोर्ट जरूर मिलना चाहिए। खासकर अर्ली चाइल्डहुड में अगर बात करें, जब बच्चे का जो दिमाग जो डेवलप हो रहा होता है वो हर दिन डेवलप हो रहा होता है, तो हर दिन उसको प्रोडक्टिव चीजें अगर आप लोग सिखाएंगे तो प्रोडक्टिवली आगे बढ़ पाएगा, ठीक है। सो हम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते एक सिंगल डे भी अपने बच्चों की एजुकेशन को एक तरीके से रोका जाए, और इसमें टीचर्स जो है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करेंगे। तो ऑनलाइन टीचिंग अगर उनको प्रोवाइड कराई जा रही है तो इसको हम लोग को सपोर्ट करना चाहिए, ना कि अपोज करना चाहिए। नेक्स्ट यहां पर हम लोग बात करते हैं मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज के बारे में। इसके बारे में यहां पर बात की जा रही है कि देखिए यहां पर पहले ऐसा होता था कि टीचर और जो स्टूडेंट थे वो आमने सामने क्लास में बैठते थे, तो एक अलग तरीके का माहौल बनता था। अब यहां पर अपोजिट चीजें बताई जाएंगी क्या क्या देखने को यहां पर मिल रही है। आज की डेट में टीचर एक क्रिएटर हो गया, जैसे मैं क्रिएटर हूं यहां पर आप लोगों के सामने, यहां पर आप लोगों को स्क्रीन पर पढ़ा रहा हूं, ठीक है। तो मान लीजिए मान लीजिए मैं आप लोगों को एंगेज नहीं कर पा रहा हूं, ठीक है। जैसे आप लोग क्या करते हैं कई बार, जैसे इस ईयरफोन स्क्रीन पर लगाते हैं और बेड पर लौट जाते हैं और सो जाते हैं सुनते सुनते। कई सारे बच्चे ऐसी हरकतें करते हैं <laughs> तो कई सारे ऐसी हरकतें करते हैं, तो ये सही तरीका नहीं होता है नॉर्मली। देखिए अगर आप लोग आज के में एक स्टूडेंट है, पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप लोगों का तरीका क्या होना चाहिए, आप लोगों को एक बैठकर आराम से लेक्चर को देखना चाहिए ढंग से, ताकि आप लोग उससे कुछ नोट नोट डाउन भी कर सके लेक्चर से, तभी लंबे समय तक आप लोगों को चीजें याद रहेंगी। अगर आप लोग स्टूडेंट नहीं है, बस इन्फॉर्मेशन के लिए सुन रहे हैं, तो आप लोग घूमते फिरते वैसे भी सुन सकते हैं, तो वो एक अलग तरीका है। पर लेकिन स्टूडेंट है तो प्रॉपर आप लोगों के हाथ में पेन एंड कॉपी होनी चाहिए जब भी कोई लेक्चर सुने, ठीक है। हालांकि अगर आप लोग कहीं जाना पड़ गया है और इमरजेंसी है, आप लोगों के पास में कुछ ऐसी कंडीशन नहीं हो पाती है, तो तब तो आप लोग कर सकते हैं इसको एक दो बार, पर लेकिन नॉर्मली आप लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए। स्क्रीन पर लेक्चर है तो कई सारे ऐसे करते हैं उसको पेंट में डाल, पेंट की पॉकेट में डाल लेते हैं और बस ऐसे ही घूम रहे फिर रहे हैं, या फिर कहीं एक तरीके से कुछ भी ऐसा कुछ एक्टिविटी कर रहे हैं, दूसरे काम कर रहे हैं और लेक्चर सुन रहे हैं, चीजें समझ में आती है। पर लेकिन जब अपनी सारी ज्ञानेंद्रिय आप लोग यूज करते हैं ना, आंखें यूज करोगे, कान कान यूज करोगे सुनने के लिए, आंखें यूज करोगे देखने के लिए, और कुछ चीजें आप लोग रोक रोक कर अपने आप भी बोलोगे पढ़ोगे, तो लंबे समय तक आप लोगों को चीज यूज रहेंगी। यानी कि जितनी ज्यादा चीजें आप लोग अपनी बॉडी की यूज करेंगे, आंख, नाक, कान, हाथ, ये सारी चीजें, तो उतनी ही लंबे समय तक चीजों को आप लोग याद रख पाएंगे। तो वो भी कंडीशन आप लोग यहां पर बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर क्रिएटर हो गया टीचर और कंज्यूमर हो गए स्टूडेंट, ठीक है। आज के में आप लोगों को देखने को मिलेगा स्टूडेंट को कंज्यूमर माना जा रहा है। कंज्यूमर जैसे कि सामान बेचे जा रहे हैं और वो कंज्यूमर खरीद रहा है, क्योंकि हर एक जगह आप लोग कोई ना कोई कुछ ना कुछ बेचता हुआ जरूर नजर आएगा, जिसमें बच्चे जो है उनको एक तरीके से कस्टमर की तरीके से लुभाने की कोशिश की जाती है। आज इतने परसेंट डिस्काउंट है, कल इतने परसेंट डिस्काउंट है, तो वो चीजें आज के डेट में होती जा रही हैं कि डिस्काउंट मिलेगा, ये कर लो, ये त्योहार आ गया उस पर डिस्काउंट दे दिया है। तो उससे क्या रहते हैं, उससे बच्चे जो रहते हैं उनको लिभाने की कोशिश ज्यादा की जा रही है, पढ़ाने की कोशिश कम की जा रही है और प्रॉफिट बेस्ड चीजें यहां पर हो गई हैं। तो एजुकेशन एक ऐसी चीज है, अगर उसमें ये चीजें घुस जाती हैं तो खतरनाक सिचुएशन क्रिएट यहां पर कर देती है। चलो कुछ सामान बेचना भी है तो एक प्राइस रख दो, ठीक है, प्राइस रख दो, जिसको जरूरत होगी वो खरीद लेगा, पर लेकिन आज डिस्काउंट चल रहा है, वो चल रहा है, वो चल रहा है, ये चल रहा है, तो वो चीजें देखिए वो कहीं ना कहीं आज के डेट में मार्केट में स्टडी होगी। और ये यहाँ पर नहीं है, ये आप लोग कहीं मॉल में आप लोग सामान खरीदने जाओगे वहां पर भी देखने को मिलेगा, इतना डिस्काउंट है, चार दिन तक डिस्काउंट है, वो सारी चीजें। तो इस सिचुएशन जो है कहीं ना कहीं एक तरीके से उनको बच्चे नहीं माना जा रहा है, वो टीचर नहीं बैठे वहां पर, एक तरीके से वो बिजनेसमैन हो गए और एक तरीके से बच्चों को कस्टमर माना जा रहा है कि वो सामान खरीदेगा। तो ये काफी बड़ी प्रॉब्लम यहां पर देखने को मिल रही है। जो क्लासरूम में एक अच्छा माहौल बनता है वो माहौल आप लोगों को यहां पर देखने को नहीं मिल पा रहा है, तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये है। इसी के साथ में टीचिंग के बारे में और लर्निंग के बारे में बात करते हैं। तो टीचिंग जो होती है वो एक तरीके से लर्निंग भी होती है। जैसे मैं आप लोगों को बोलता हूं कि वीडियो के नीचे जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनका आंसर दिया करो। कई सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो मुझे भी इधर उधर देखने पड़ते हैं, मुझे पता नहीं होता है कि क्या पूछ लिया, ठीक है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि मैं भी एक तरीके से, ऐसा तो है नहीं कि मैं विकीपीडिया हूं या गूगल हो, जो भी डालोगे वो सब चीजें मिल जाएगी। बहुत सारी चीजें ऐसी हो सकती है कि मुझे भी नहीं पता है, तो मुझे भी सर्च करनी पड़ जाती है वो चीजें। तो इसका मतलब है मैंने भी कुछ नया सीखा। तो टीचिंग और जो एक तरीके से ये पढ़ाना और जो सीखना, ये एक तरीके से ऐसा है कि आप लोगों के लिए भी एक प्रोसीजर है सीखने का और मेरे लिए भी एक प्रोसीजर है सीखने का। वो सारा प्रोसीजर यहां पर इंप्लीमेंट तब होता है जब आप लोग क्वेश्चन, जब आप लोग यहां पर कमेंट बॉक्स में पार्टिसिपेट करते हैं। जैसे क्लासरूम में कोई टीचर आप लोगों को पढ़ा रहा है तो आप लोग तुरंत क्वेश्चन पूछ लेते हैं, वही सारी चीजें यहां पर भी आप लोगों की होनी चाहिए, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है यहां पर कि एक तरीके से टू वे कम्युनिकेशन होना चाहिए, वन वे कम्युनिकेशन यहां पर सही नहीं रहता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। तो टीचर स्टूडेंट से सीखता है और स्टूडेंट टीचर से सीखता है। जब दोनों टाइप का प्रोसीजर होता है तब चीजें अच्छे लेवल पर पहुंचती हैं यहां पर। तो इसी के चलते यहां पर जरूरी है कि एक तरीके से जो यहां पर जब ऑनलाइन आप लोग चलते हैं तो टीचर का जो रोल होता है वो लिमिटेड यहां पर हो जाता है। तो इसी के बारे में बात की जा रही है। पेरेंट्स जो है मान लीजिए बिजी हैं कहीं पर, तो बच्चा क्या कर रहा है, पढ़ नहीं रहा है, उल्टी सीधी चीजें देखने लग गया मान लीजिए लैपटॉप पर, कंप्यूटर में या फिर मोबाइल में, तो वो भी ध्यान रखना काफी ज्यादा जरूरी है। तो ऑनलाइन लर्निंग में सुपरविजन भी जरूरी यहां पर हो गया। क्लास में तो टीचर ध्यान रख लेगा कि हाँ सही है, ऑनलाइन में उनके पास में ओपन पड़ी है सारी चीजें, यूट्यूब खोलेगा, गूगल पर चला जाएगा, उल्टी सीधी चीजें देखना स्टार्ट कर देगा, हो सकता है गेम खेलना स्टार्ट कर दे। तो इसलिए पेरेंट्स को अगर बिजी हैं तो फिर खतरनाक सिचुएशन यहां पर बन सकती है। नेक्स्ट यहां पर बात की जा रही है आइडियाज के बारे में। देखिए एक क्रिटिकल आइडिया जो डेवलप होता है ना बच्चे का क्लास में बैठकर, उसी के साथ में टीचर को भी कई सारे आइडिया आते हैं जब कोई क्वेश्चन पूछता है, अच्छा यार इस चीज को बच्चे को ऐसे ही बताया जा सकता है, तो वो भी कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो वो एक अच्छा माहौल यहाँ पर आप लोगों को क्लास में मिल पाएगा। पड़ोस में कौन बैठा है, आज तो लंच लेकर आया, उसका टिफिन खाना है निकाल के, वो सारी चीजें आप लोगों को क्लास में ही मिल पाएगी, ऐसे आप लोगों को नहीं मिलेगी। तो जो ऑनलाइन चीजें यहाँ पर चल रही हैं उनके बारे में अगर बात करेंगे तो एक तरीके से अलग सिस्टम यहाँ पर बन गया है। स्टूडेंट जो है वो एक तरीके से यहाँ पर आप लोग देखेंगे एक दूसरे सीखते हैं नॉर्मली, पर लेकिन यहाँ पर वो सिस्टम आप लोग देखिए हो भी सकता है। वैसे अगर आप लोग ऐसा बोले, जैसे मैं आप लोग को बोलता हूं जैसे फेसबुक ग्रुप है उसमें आप लोग को आंसर राइटिंग करनी है, ठीक है, तो वहां पर आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं, पर लेकिन इंगेजमेंट वो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करेगी कितना सीरियस है आप लोग। क्लास में तो आप लोगों को बनना पड़ेगा, वहां पर टीचर सामने आप लोगों को सुननी पड़ेगी उसकी, पर लेकिन यहां पर आप लोगों का अपने ऊपर कंट्रोल होना काफी ज्यादा जरूरी है, क्योंकि कई सारे बच्चे ऐसे हैं जो पूरे दिन ऑनलाइन बैठे रहते हैं। आज एक ग्रुप में बैठे हैं, कल को दूसरे ग्रुप में बैठे हैं, आज एक चैनल देख रहे हैं, कल को दूसरे चैनल देख रहे हैं। आप लोगों को सेल्फ स्टडी नाम की भी कोई चीज होनी चाहिए लाइफ में। अगर आप लोग इस तरीके से चीजों को लेकर चलेंगे कि हाँ बस ऑनलाइन ही बैठे हुए हैं, बस चीजें देखे जा रहे हैं, एक जगह कोई पकड़ लो अच्छे से, वहां पर एक सब्जेक्ट कंप्लीट कर लो, दूसरी जगह पकड़ लो, वहां से करंट अफेयर कंप्लीट कर लो, इस तरीके से आप लोगों को चीजें होनी चाहिए। पर लेकिन सबसे ज्यादा फोकस उसमें सेल्फ स्टडी पर होना चाहिए, ये नहीं कि टाइम वेस्ट करना है। तो पहले अपने टाइम को देखो कितना यूटिलाइज कर रहे हो और कितना बर्बाद कर रहे हो, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी चीजें ऐसी मिल जाएंगी जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बस हाँ पढ़ाई जा रही है, उनके द्वारा बताई जा रही है, जिससे कि एक तरीके से एक तरीके से प्रॉफिट होता रहे, ठीक है। पर लेकिन आप लोग तो अपने हिसाब से देखना पड़ेगा ना, न्यूज़पेपर में सारी चीजें तो ऐसी नहीं होती है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ से, क्योंकि न्यूज़पेपर तो न्यूज़पेपर है, कॉमन जनता के लिए होता है। तो आप लोग एक काम की क्या चीजें हैं तो आप लोगों को निकालनी है उसमें से, तो वही चीजें यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इसीलिए यहाँ पर बोला जाता है कि आप लोगों को पता होना चाहिए कि क्या आप लोगों के फायदेमंद है, क्या नुकसानदेह है, ठीक है। गवर्नमेंट स्कूल के बारे में बात करें तो ऑनलाइन फंडा वहां पर ज्यादातर होता ही नहीं है। कई सारे गवर्नमेंट स्कूल में कंप्यूटर भी देखने को मिलता है, अगर दूसरे एरिया में आप लोग जाओगे तो वहां पर बात की जाती है कंप्यूटर वहां पर अवेलेबल कराना चाहिए। अगर कंप्यूटर अवेलेबल नहीं है तो फिर कुछ ऑल्टरनेटिव होना चाहिए, क्योंकि ऐसा तो हो नहीं सकता कि दूसरे बच्चे पढ़ रहे हैं और इनको पढ़ने से रोक दिया जाए। कुछ फैमिली ऐसी है जहां पर आप लोग कंप्यूटर देखने को मिलेंगे। कैसे ऐसे लोग हैं यहाँ पर जिनके पास में घर में कंप्यूटर नहीं है या फिर लैपटॉप नहीं है, ठीक है, मोबाइल से ही काम कर रहे हैं ओनली। तो वहां पर समझिए हो सकता है मोबाइल भी बच्चे के पास में नहीं हो, पापा के पास में, पापा को यूज करना है तो बच्चे को पढ़ने के लिए नहीं मिल रहा है, तो भी सिचुएशन आप लोगों को कई बार देखने को मिलती है। तो कई सारी कंडीशन यहां पर सामने निकल कर आती है, ठीक है। तो इसलिए यहां पर कंप्यूटर घर में होना चाहिए, हाउस होल्ड में सेवरल गैजेट होने चाहिए, इंटरनेट की फैसिलिटी होनी चाहिए, ठीक है। इसी के चलते यहां पर एक तरीके से इलेक्ट्रिसिटी भी अवेलेबल होनी चाहिए। कई सारे गांव ऐसे हैं जहां पर ढंग से लाइट ही नहीं आती है, चार्ज ही नहीं हो पाते हैं चीजें, तो वो कंडीशन आप लोग देखते हैं। तो इस तरीके से सबसे बड़ी कंडीशन यहां पर यह है कि ये सारी चीजें अवेलेबल होंगी तभी आप लोग ऑनलाइन एजुकेशन को एक सही लेवल की एजुकेशन में कन्वर्ट कर पाओगे, ठीक है। तो बच्चों को स्क्रीन के लिए ये भी है, फिर देखना है कि स्क्रीन के लिए कितना ओपन करना है उनको, ठीक है, कि ये नहीं कि पूरे दिन कंप्यूटर पे ही बैठे हैं, आउटडोर एक्टिविटी कुछ कर ही नहीं रहे हैं। तो ओवरऑल डेवलपमेंट जो है वो कहीं ना कहीं हैम्पर हो जाता है अगर इस तरीके से आप लोग बच्चे को लेकर चलते हैं। आइज पर इंपैक्ट पड़ता है, विजन प्रॉब्लम आगे बच्चे को होने लगेगी, तो वो सारी एक्टिविटी देख सकते हैं। और सबसे बड़ी बात ये होती है जब क्लास में बच्चा जाकर बैठता है ना, तो घर से जाता है, आता जाता है तो एक तरीके से एक्टिव रहता है, क्लास में बैठता है एक्टिव रहता है, उसकी बॉडी काम कर रही होती है। जैसे ही लेक्चर खत्म होता है, पानी पीने गया, टॉयलेट करने गया, लंच हो गया, खाना खा लिया, ठीक है, तो इस तरीके से कुछ बीच में जो लंच ब्रेक होता है उसमें और भी कई सारी एक्टिविटी कर लेते हैं, तो वहां पर एक्टिव चीजें ज्यादा होती हैं और पैसिव चीजें कम होती हैं। जब कंप्यूटर के सामने बैठ गया तो बैठ गया, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था मेरा कंप्यूटर के सामने बैठने का जो टाइम ड्यूरेशन है कभी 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 ये पंद्रह से सोलह, अट्ठारह अट्ठारह घंटे तक भी कब हो गए थे स्टार्टिंग में जब मैंने ये चीजें स्टार्ट की थी। तो वो एक तरह से कंप्लीटली पैसिव हो जाता है, जिसकी वजह से बॉडी पर काफी इंपैक्ट हुआ। उस टाइम पर मेरी आंखों पर भी इंपैक्ट हुआ। पहले मुझे चश्मा नहीं था बिल्कुल भी, अब मेरा जो है नंबर भी कई बार बढ़ता हुआ नजर आता है मुझे, ठीक है, लंबे समय तक इसके सामने बैठना होता है। अब ये समझिए अगर बच्चा होगा कोई छोटा सा, अगर वो यहां पर इसके सामने बैठेगा तो कंडीशन क्या निकल कर आएगी, तो वो सिचुएशन आप लोग समझ सकते हैं। उसकी आंखों पर और ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा, अभी सेंसिटिव आईज है उसकी, तो वो चीजें यहां पर अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी और एक तरीके से उसकी बॉडी पर भी इंपैक्ट पड़ेगा, वो भी ध्यान आप लोगों को रखना पड़ेगा। नेक्स्ट की बात की जा रही है, क्लास में रहते हैं तो डिबेट रहता है, डिस्कशन रहता है, डिसएग्रीमेंट रहता है और फ्रेंडशिप रहती है। ये सारी चीजें क्लास में ही पॉसिबल है। नॉर्मली ऑनलाइन आप लोगों को चीजें पॉसिबल देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि अगर मैं आप लोगों को बोलूं क्रिकेट, फुटबॉल और ये सारी चीजें बैठकर बॉक्सिंग आप लोगों को ऑफलाइन खेलनी है तो खेल पाएंगे क्या? नहीं, ये चीजें ऐसी है जो ऑनलाइन ही खेली जाएंगी, तभी यहां पर इंटरेस्टिंग चीजें होंगी। तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो है कुछ चीजें ऐसे भी है जैसे engineering, medicine, dental, pharmacy, nursing, architecture, agriculture, ये इस तरीके से जो सारी जैसे फिजियोथेरेपी, ये सारी चीजें प्रैक्टिकल चीजें हैं, इनको आप लोग ऑफलाइन ऑनलाइन पढ़ा ही नहीं सकते हो, इनमें प्रैक्टिकल चीजें आप लोगों को दिखानी पड़ेगी। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट यहां पर हो गया। नेक्स्ट यहां पर जो बात की जा रही है, जो ऐसे प्लेटफॉर्म है आज के में, जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जिनको आप लोग बोल रहे हैं, ये बेसिकली लेक्चर आप लोगों को प्रोवाइड करा रहे हैं लॉकडाउन सिचुएशन में, तो इनको ऐसे यूज करना चाहिए कि हाँ बस ये एक हेलमेट है। यानी कि आप लोग आप लोग क्या करते हैं, अगर आप लोग जैसे आप लोग कहीं पर जा रहे हैं तो सर पे हेलमेट लगा लेते हैं कि भैया एक्सीडेंट ना हो जाए, बच जाए, ऐसे थोड़ा ना कि घर पर भी हेलमेट लगाकर घूम रहे हैं। तो वही कंडीशन यहाँ पर बोली गई है कि आप लोगों को इनको ऐसे यूज करो जैसे लॉकडाउन में, फिर आगे चलकर आप लोग चीजों को आराम आराम से ओपन करो। जैसे अगर बात करें यहाँ पर अर्ली चाइल्डहुड एसोसिएशन के बारे में, तो उसके द्वारा बोला गया कि ड्यूरिंग पेंडेमिक आप लोगों को आराम आराम से अब यहाँ पर चीजों को ओपन करना चाहिए। पहले क्लास में अगर मान लीजिए सौ बच्चे थे, पचास बच्चे आप लोग क्लास में बैठा हो, पचास प्रतिशत, ठीक है, ऑल्टरनेटिव सीट पर बैठा सकते हो। तो, तो क्या क्या करना चाहिए, अवॉइड करोगे क्लास में ज्यादा क्राउड न हो, पहली बात। दूसरी बात क्या है, टीचर स्टूडेंट और नॉन टीचिंग जो स्टाफ है उनको आप लोग टेम्परेचर उनका काउंट करते रहो। तीसरी क्या बोली जा रही है, आप लोग यहाँ पर जो टीचर है उसको कोई भी ऐसी बुक वगैरह किताब वगैरह नहीं देनी चाहिए जो बच्चे घर पर लेकर जाएं, क्योंकि एक तरीके से गिव एंड टेक वाली चीजें हो जाएगी। उससे क्या होगा कि हो सकता है टीचर को कुछ बीमारी होगी तो बच्चों को फैल जाएगी। टीचर और स्टूडेंट जो है उनमें सोशल डिस्टेंसिंग होनी चाहिए। इसी के साथ में जो प्रायोरिटी देनी चाहिए वो मार्जिनल सेक्शन जो है, जिनके घर में कंप्यूटर नहीं है, वो सारी चीज नहीं है, उनको आप लोग यहाँ पर एक तरह से सपोर्ट करना चाहिए जिसके पास में कोई टेक्नोलॉजी अवेलेबल नहीं है। तो चीजों को आराम आराम से ओपन करना चाहिए, ऐसा नहीं कि ऑनलाइन को आप लोग सारी चीजें बना लोगे, वो सही तरीका यहाँ पर नहीं होगा। तो ये बोलने की कोशिश यहाँ पर की गई है। तो ये थे सारे आर्टिकल जो आज मुझे डिस्कस करने थे। I hope कि आप लोगों को अच्छी चीजें कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिली होगी। क्वेश्चन एक बार देख लीजिए, according to world date, according to world जो ड्रग रिपोर्ट है 2020, नियरली 3.5, 3 पॉइंट, सॉरी 30, <laughs> फिर से वही शब्द हो गया, हाँ, 35.6 मिलियन जो लोग हैं वो सफर कर रहे हैं ग्लोबली, जो जहां पर ड्रग जो डिसऑर्डर होता है उससे। इसी के साथ में डेवलपिंग कंट्री में ज्यादा लोग प्रॉब्लम है as compare to develop country, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? वन ए में बोला गया, टू में बोला गया, बी में बोला गया, टू सी में बोला गया, बोथ, डी में बोला गया, नाइदर वन नो टू। सही आंसर क्या है? तो सही आंसर यहाँ पर वन, फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, बिल्कुल ये बोला गया है यहाँ पर। तो यहाँ पर ये पैंतीस दशमलव छह मिलियन लोग ऐसे हैं जो इससे अफेक्ट हो रहे हैं, पर लेकिन डेवलपिंग कंट्री यानी कि गरीब कंट्री में ज्यादा नहीं है ये, ये अमीर कंट्री में ज्यादा आप लोगों को चीजें देखने को मिलेगी, क्योंकि उनके पास से पैसा है, वो अच्छे तरीके से चीजों को ये कर पाते हैं, ठीक है।
आगे एक मैप बेस्ड क्वेश्चन है यहाँ पर जो कल आप लोगों से पूछा गया था, ये बात की थी लूट डेजर्ट के बारे में, ठीक है। तो इसको हम लोग डेजर्ट ए लूट के नाम से भी हम लोग इसको जानते हैं। कई बार एल डबल ओ टी दिखने को मिलेगा। बोला जा रहा है कहां पर लोकेटेड है, ईरान में लोकेटेड है। दूसरा बोला गया पच्चीसवां ये लार्जेस्ट डेजर्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा जिसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का पार्ट बनाया गया दो हज़ार सोलह में। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ए में बोला गया वन ओनली, बी में बोला गया टू ओनली, सी में बोला गया बोथ वन एंड टू, डी में बोला गया नाइदर वन नो टू। तो सही आंसर क्या है? बी सी एफ डी। सही आंसर यहाँ पर सी, दोनों की दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। तो ईरान के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा। और लास्ट हम लोगों ने ये डिस्कस किया था, ये ये यहाँ पर दस्तक ए कावे, ठीक है। तो ये भी आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में आइडिया रखिएगा। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। I hope कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। लेक्चर को तभी लाइक और शेयर करना है अगर आप लोगों को पसंद आया और आप लोगों को कुछ फायदा हो रहा है। अगर पसंद नहीं आया तो डिसलाइक कीजिएगा प्लीज, और डिसलाइक करके कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि डिसलाइक क्यों किया, ताकि इसको इंप्रूव किया जा सके। लगता है लेक्चर कुछ भी फायदेमंद हो रहा है तो यहाँ से जाकर पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। सारी पीडीएफ इकट्ठी आप लोगों को यहाँ पर एक जगह मिल जाती है। लिंक सारे वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। सोशल मीडिया हैंडल पर कई सारी चीजें यूज शेयर की जाती है, जैसे फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, टेलीग्राम हो गया, यहाँ पर ट्विटर हो गया, जो कि आप लोगों के लिए फायदेमंद हो सकती है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और पर्सनल ग्रोथ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो अगर इन सोशल मीडिया हैंडल पर आप लोग हैं तो मेरे साथ में कनेक्ट हो सकते हैं। अगर नहीं है तो अलग से अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं है, अगर है तो ही कनेक्ट होइएगा, ठीक है। कई सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको लगता है कि ये सही चीज नहीं है तो वो उनके लिए नहीं रिकमेंड करूंगा, पर अगर है तो आप लोग कनेक्ट हो सकते हैं, कुछ फायदा हो सकता है आप लोगों का। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा, तब तक के लिए जय हिंद।